तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं इस चैप्टर को ना सिंपल कहूंगा, मैं कहूंगा सिंपल, लेकिन सिंपल चैप्टर उस बच्चे के लिए जो डेली पढ़ेगा क्लास, क्लास नोट्स को अच्छे से नोट करेगा और डेली जाके उसको रिवाइज करेगा पुराना, और ये उसके लिए सिंपल चैप्टर है। और जो इस चैप्टर के अंदर ये काम नहीं करने वाला उसके लिए कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा। और ये चैप्टर आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, 15 मार्क्स का, 15 नंबर का ये चैप्टर आएगा ही आएगा। अगर हम बात करें ना तो आपकी किताब के अंदर जो भी चैप्टर है उस चैप्टर में से एक हर एक ना बुक के अंदर एक ऐसा चैप्टर होता है जिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे 12वीं क्लास में करा आपने तो दूसरी बुक में से आपका शेयर कैपिटल वाला खूब इंपॉर्टेंट हुआ करता था चैप्टर, जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आते थे। सेम ऐसे इस पूरी आपके सेकंड ईयर में से सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जो देखा जाए ना तो वो रहता है amalgamation of company. एग्जामिनर इसमें से कभी मिस नहीं करता, हमेशा क्वेश्चन पूछ ही लेता है। और 15 मार्क्स का होगा। जो हमारा यूनिट नंबर जो 4 है ना, यूनिट नंबर, उस यूनिट नंबर 4 में दो ही चैप्टर है। एक है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन जो खत्म किया है, कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर उसमें थोड़े से थोड़े क्वेश्चन डाउट आ रहे हैं, उसको हम देख लेंगे, और एक amalgamation, दो ही चैप्टर है और ये 15 नंबर का फिक्स आना ही आना होता है। कई बार amalgamation और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के अंदर ऑप्शन आ जाता है, लेकिन आप ऑप्शन पे डिपेंड ना रहें क्योंकि एग्जामिनर चालाक हो गया है, वो पार्ट में ऑप्शन देने लग गया आज के टाइम पे। सर नाम पहले देखेंगे हम, amalgamation of company का मतलब क्या है, सारी चीजें देखेंगे। बेसिकली इस चैप्टर को क्यों बनाया गया, इस चैप्टर को क्यों बनाया गया सर, ये क्यों सिखा रहे हैं, पिछला वाला चैप्टर क्यों बनाया गया था बताओ, पिछला चैप्टर क्यों बनाया गया था? कंपनी अपने जब बहुत मुश्किल दौर से गुजर रहा होता था तो अपने कंपनी को रिवाइव करने के लिए, अपने कंपनी को दोबारा से अपने स्ट्रक्चर पूरे अच्छी तरीके से खड़ा करने के लिए पिछला चैप्टर था कि हम लाइबिलिटी होल्डर से बात बात करके, और ये चैप्टर क्यों है, यहां पे होता क्या है, और ये चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है ना, इस चैप्टर में होता क्या है, जैसे मान लो एक्स वाई जेड है, या फिर एक सिंपल सिंपल मानते हैं, ध्यान दीजिएगा, एक्स लिमिटेड है और वाई लिमिटेड है, तो जनरली देखा जाता है कि कंपटीशन मार्केट में बहुत टफ होता है। जैसे मान लेते हैं कॉलगेट और पेप्सोडेंट, तो कॉलगेट और या फिर आप सबसे सिंपल सा एग्जांपल लीजिए वोडाफोन और आइडिया, वोडाफोन और आइडिया आप जानते होंगे कि ये अब बन चुका है वी आई। वी ने अपना वोडाफोन रखा और आई ने अपना आइडिया नाम रखा, दोनों का नाम भी हो गया ये। इनका देखा गया जब इनका स्टोरी पढ़ा कि भाई आपस में क्यों जुड़े ये, क्या कारण था कि ये दोनों एक हो गए, तो कहना था भाई जियो और एयरटेल के पास खूब सारा पैसा है, ये इसको कम्पीट नहीं कर पा रहे थे। तो दोनों जो छोटी कंपनी थी, वैसे वोडाफोन छोटी कंपनी नहीं है, जो ये दोनों कंपनी है इन्होंने सोचा मिलके हम जब आइडिया तुम अपना अलग ऐड कर रहे हो, वोडाफोन हम अलग कर, कर रहे हैं, जब दोनों मिल जाएंगे तो हम दोनों के ऐड मिला के हम ज़्यादा एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं। नेटवर्क के लिए तुम अलग पैसे लगा रहे हो, हम अलग लगा रहे हैं, दोनों मिल जाएंगे तो अच्छे नेटवर्क के लिए हम कर सकते हैं। साथ के साथ बहुत सारी चीजें मिलके बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो इन्होंने डिसाइड किया कि हम दोनों ना एक हो जाते हैं, हम दोनों क्या हो जाते हैं, एक हो जाते हैं। और इन दोनों को जब एक कर दिया गया तो एक नई कंपनी बना दी गई। तो न्यू कंपनी जब बनाया गया तो न्यू कंपनी मान लेते हैं कि जो भी न्यू कंपनी बना वो एक्स एंड वाई लिमिटेड के नाम से बना, या फिर आप वी आई के दिमाग में रख सकते हैं एग्जाम्पल। अब जब नई कंपनी बना तो कंपनी का मालिक कौन? शेयर होल्डर। कंपनी का मालिक कौन? सर इस शेयर होल्डर को अब इस कंपनी के अंदर मान लेते हैं यहां का अपना एक अलग पहले शेयर होल्डर हुआ करता था, यहां पे एक अलग शेयर होल्डर हुआ करता था, दोनों कंपनी क्योंकि अलग अलग था तो दोनों कंपनी का अलग अलग शेयर होल्डर था। अब ये शेयर होल्डर जो है ना यहाँ पे, ये और ये जो शेयर होल्डर है, अब ये दोनों कहां कंपनी में आ गए, एक नई company that is X and Y limited. अब ये कहेगा भैया मुझे भी इस कंपनी के अंदर हिस्सेदारी दो और मुझे भी इस कंपनी के अंदर हिस्सेदारी दो। और पुरानी वाली जो कंपनी है क्या वो रहेगा अब एग्जिस्टेंस में? नहीं रहेगा ये पुरानी वाली कंपनी, यानी इन दोनों के शेयर्स इस कंपनी के अंदर आ गए। तो जब दो कंपनी जुड़ जाता है ना आपस में तो इसको amalgamation कहा जाता है। नाम बहुत अटपटा सा है लेकिन सिंपल सी बात, सीधी बात करें ना, दो कंपनी मिल गए और एक नई कंपनी बना ली है, वही चैप्टर में सिखाया जाएगा क्या है हमारा amalgamation. इसमें कुछ अलग अलग और तरीके भी हो सकते हैं। मान लो एक्स कंपनी है, एक्स लिमिटेड है और एक वाई लिमिटेड है, एक एक्स लिमिटेड है और एक वाई लिमिटेड है। अगर हम बात करें तो वाई लिमिटेड एक छोटी कंपनी है, एक्स लिमिटेड एक बड़ी कंपनी है। तो नॉर्मली होता क्या है, हम कंपनी का नाम नहीं बदलते, एक बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को खरीद लेती है। देखा है कभी ऐसा कि बड़ी कंपनी ने क्या करा, छोटी कंपनी को खरीद लिया। आप रिलायंस को देखो तो रिलायंस ज्यादा से ज्यादा कंपनी को एक्वायर कर रही है, मतलब छोटी कंपनी को खरीद लेती है अगर उसे बेनिफिशियल लगता है कि ये हमारे लिए बेनिफिशियल है तो उस छोटी कंपनी को वो खरीद लेती है।
तो जब ये कंपनी इस कंपनी के अंदर चला जाएगा तो ऐसे कॉन्सेप्ट को बोला जाता है एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन एक हो गया amalgamation. Amalgamation का मतलब जब दो कंपनी मिल जाए और एक नई कंपनी बना दे। इसके बाद एक हो गया हमारा क्या, एब्जॉर्प्शन, मतलब एक बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को ले ले। और मजे की बात ना, एक इस चैप्टर का और नाम है जिसमें सबसे ज्यादा बच्चा कंफ्यूज होता है, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। रिकंस्ट्रक्शन का मतलब होता है बैलेंस शीट को बनाना, और पिछला था कि हम अंदर ही अंदर आपस में बात करके बैलेंस शीट को बनाते थे, तो वो था इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। अब यहाँ पे इन दोनों के अलग-अलग बाहर वाले हो गए दोनों, इन दोनों बैलेंस शीट को मर्ज करना है हमें, तो इसका चैप्टर का नाम ना एक और पड़ जाता है एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ज्यादातर ये पूछ लेते हैं। मुद्दे की बात है सर, इस चैप्टर में क्या सीखेंगे सर? दो कंपनी आपस में मिलने वाली है, चाहे दो कंपनी मिलके एक नई कंपनी बना ले, चाहे एक बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को अपने अंदर ऑब्जर्व कर ले, इनकी अकाउंटिंग करके इनकी नई बैलेंस शीट तैयार करनी है हमें। और कोई भी हो, चाहे ये दोनों कंपनी मिलके एक कंपनी बना रहा हो, चाहे बड़ी कंपनी छोटी, मेथड तरीका सबका सेम ही रहता है। बस मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ, ऐसे ऐसे सिचुएशन होता है। साहब ये दोनों आपस में क्यों मिलता है? बताया कि हम कंपटीशन दे पाए, हमारे पास फंड ज्यादा हो जाए, कैपिटल ज्यादा हो जाए, हम मार्केट के अंदर डोमिनेट कर पाए, तो यही सारे रीजंस होते हैं कि बड़ी बड़ी कंपनी क्या होती है आपस में मिल जाती है। कई बार कंपनियां अलग भी होती है, आपने देखा होगा मारुति सुजुकी, सुजुकी, मारुति जो मारुति सुजुकी कंपनी था, मारुति अलग हो गया, सुजुकी अलग हो गया, तो दोनों कंपनी अलग भी हो गए। इसे बोला जाता है डीमर्ज होना। तो हमारे सिलेबस के अंदर डीमर्ज नहीं है, हमारे सिलेबस के अंदर है जब दो कंपनियां आपस में मिलेगी तो उसकी नई बैलेंस शीट कैसे तैयार करेंगे। तो बहुत सिंपल है भाई साहब, नई बैलेंस शीट बनेगी तो सारी एसेट्स जुड़ जाएगी, सारी लाइबिलिटी जुड़ जाएगी और उस हिसाब से नई बैलेंस शीट बन जाएगी। लेकिन इसके अंदर भी मेथड से करने के, तो हमें इस चैप्टर के अंदर अगर थीम देखा जाए तो सीखना क्या क्या है। एक तो ये पता करना है हमें नंबर वन कि भैया जो हम नई कंपनी आ रही है, जो नई कंपनी आ रही है, हमें सीखना क्या है कि न्यू कंपनी को, अब मेरे बात सुनना, जैसे मान लो, जैसे मान लो एक्स लिमिटेड है और मान लिया आपने वाई लिमिटेड है, एक्स लिमिटेड वाई लिमिटेड को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगी तो एक्स लिमिटेड कुछ तो इसको देगा, कुछ तो देगा, पैसे ही देगा। और पैसे जो देगा इस नई वाले कंपनी को जो पैसे देगा वो क्या किसको देगा, इस कंपनी का मालिक कौन होगा, इक्विटी शेयर होल्डर। तो पहला पॉइंट हमें इसमें सीखना है कि भैया सामने वाली कंपनी को खरीद तो लिया है, लेकिन कितने रुपए देने हैं उसको, इसका डिसीजन होना चाहिए। आपने सामान तो खरीद लिया है, सामान का मतलब कंपनी तो खरीद लिया है, लेकिन कितने रुपए का खरीदा है उसको कितने रुपए देने हैं ये निकालना सीखना, और कितने रुपए देने हैं उसको किस टर्म्स में देने हैं ये निकालना सीखना है कि भैया तुम उसको मान लेते हैं दो करोड़ रुपए में डील हो गई, तुम्हारी कंपनी खरीद रहे हैं, अब कितना आप कैश दोगे, कितना चेक दोगे, कितने शेयर्स दोगे, कितने एसेट्स दोगे, वो सारी डिटेल। तो जब कभी भी हम किसी कंपनी को खरीद रहे होते हैं उसको कितना पैसा देना है उसको बोला जाता है परचेज कंसिडरेशन। तो नंबर वन देखा जाए तो आपको निकालना है कि सामने वाली कंपनी को कितना पेमेंट करना है, पेमेंट करना है, जिसको क्या बोलेंगे हम, परचेज कंसिडरेशन। हम सारी चीजों को एकदम फेयरली लिखेंगे, अभी पहले देख लेते हैं क्या सीखेंगे, एक परचेज कंसिडरेशन। और दूसरा, जब कंपनी बंद हो रहा होगा, एक कंपनी जब खरीदेंगे तो हमेशा ये याद रखना कि कंपनी, एक कंपनी तो बंद हो रही होगी कम से कम। जैसे मान लेते हैं वाई लिमिटेड बिक रहा है तो वाई कंपनी तो बंद ही हो गई ना, तो बंद हो गई तो आप याद होगा पार्टनरशिप में जब किसी फर्म को बंद करते थे तो डिसोल्यूशन होता था। सेम यहाँ पे कंपनी है तो यहाँ पे भी इसको बंद करने के लिए हमें, और डिसोल्यूशन में कौन सा अकाउंट बनता था याद है कुछ, रियलाइजेशन अकाउंट। तो यहाँ भी रियलाइजेशन अकाउंट बनेगा, यानी जब कंपनी बंद होगी तो उसके लिए क्या क्या जर्नल एंट्री, क्या क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करना होगा वो देखेंगे। दूसरा एस्पेक्ट, जब कंपनी कोई खरीदेगा तो ये भी तो अपनी कोई अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करेगा। यानी यहाँ पे देखा जाए नंबर वन परचेज कंसिडरेशन है, नंबर दो बुक्स ऑफ सेलर, और नंबर तीन books of buyer. Sir books of seller का मतलब भाई सामने वाली कंपनी बर्बाद हो गई, बिक गई, उसके कंपनी में क्या एंट्री होगी वो करेंगे। बायर मतलब जिसने खरीदा है उसको क्या एंट्री करना पड़ेगा। और दोनों बैलेंस शीट के दोनों एसेट्स को मिला दूँगा। जैसे मान लो मेरे पास खुद की बिल्डिंग पांच करोड़ रुपए की थी और सामने वाली कंपनी को खरीदा, उसके पास पहले से पचास लाख रुपए की बिल्डिंग थी, तो अब नई बैलेंस शीट हम बनाने जा रहे हैं तो कितने की बिल्डिंग हो जाएगी, पांच करोड़ पचास लाख। यही करना है आपको बैलेंस शीट में। यानी सिंपली देखा जाए सर तो इस चैप्टर के अंदर देखा जाए तो हमें क्या करना है, नंबर वन हमें निकालना है purchase consideration. Sir purchase consideration क्या होता है, समझ में आया क्या? परचेज कंसिडरेशन क्या होता है सर? सामने वाली कंपनी को कितना पैसा देना है, कितना पैसा देना है। बड़ी बेसिक से चीजें से सीखोगे ना तो आप कनेक्ट कर पाओगे। आप सोचोगे सर amalgamation सीखना है, जिंदगी में नहीं सीख पाओगे भाई साहब, क्योंकि नाम ही क्लियर नहीं होगा आपको, आपको लगेगा बड़ा नाम है, बड़ा चैप्टर होगा। सिंपल सी बात है कि भैया जब हम सामने वाली कंपनी को खरीदेंगे तो कितना पैसा देंगे, एक तो ये सीखेंगे, जिसको क्या कहेंगे हम, परचेज कंसिडरेशन। नंबर दो, अब सामने वाली कंपनी अगर बंद हो गई है तो उसका books of account journal entry यानी अकाउंटिंग सीखेंगे। तो किसका बुक्स ऑफ अकाउंट सीखेंगे? बुक्स ऑफ अकाउंट का मतलब सारी एंट्री, बुक्स ऑफ अकाउंट किसका, सेलर का, यानी जो कंपनी बंद हो गई वो क्या क्या ट्रीटमेंट, क्या क्या अकाउंटिंग एंट्री करने वाला है, ये सीखेंगे। नंबर तीन और सीखेंगे बुक्स ऑफ बायर। बायर जिस कंपनी ने खरीदा है वो भी तो अपना सब कुछ नया बनाएगा, बैलेंस शीट नहीं बनाएगा, उसके लिए जर्नल एंट्री करेगा ये। अब यही तीन चीजें इसके अंदर हैं, जिसने ये तीन चीजें सीख ली समझिए उसको ये चैप्टर आ गया। लेकिन सर तीन चीजें सीखने के लिए हमें इस चैप्टर के अंदर मेनली तीन चीजें सीखनी है। अब ये तीन चीजों में पहला जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स की बात करूं, ये लेजर के फॉर्म में होता है मैक्सिमम केस में, और जर्नल के फॉर्म में भी हो सकता है, और ये जर्नल के फॉर्म में भी हो सकता है और लेजर के फॉर्म में, दोनों फॉर्मेट में सीखना होगा। और परचेज कंसिडरेशन एक जनरली कैलकुलेशन है। आप कोई सामान खरीदने जाते हो तो आप मोल भाव करके लेते हो ना कि भैया तेरा ये ये ये, एक जनरल कैलकुलेशन होता है। परचेज कंसिडरेशन निकालने के मेथड्स हैं हमें गिवन सवाल में। दो तरीके से हमारे वैसे क्वेश्चंस होते हैं, नेचर ऑफ मर्जर और, और नेचर ऑफ आपका amalgamation. नेचर ऑफ मर्जर और नेचर ऑफ amalgamation. अगर हम मेथड की बात करते हैं तो दो मेथड्स हैं सर। सर मेथड कितने होंगे इसके अंदर? हम जब मेथड पे आएंगे ना तब देखेंगे कि भैया मेथड क्या होता है। मैं पहले सिंपली बता देता हूं भैया, दो मेथड इसके अंदर सिखाया जाता है, किसी पे भी सवाल आ जाता है, merger and amalgamation. Sir simple भाषा में क्या बोलेंगे इसे, जो मेथड सीखेंगे ये बात की है, मैं अभी बता देता हूं भैया। मर्जर कुछ नहीं है, मर्जर का मतलब उसका एक भी एसेट्स नहीं छोड़ेंगे, एक भी लाइबिलिटी नहीं छोड़ेंगे, सब ले लेंगे। amalgamation में जो अच्छा लगेगा वो छांट लेंगे, बाकी छोड़ देंगे, नहीं ले रहे भाई।
तो दोनों अलग अलग बातें हो गई, तो दोनों को अलग मेथड बना दिया। तो जब हम करेंगे डिटेल में जर्नल एंट्री करेंगे तो समझ भी लेंगे हम। और एक सिंपल सी बात करूं, जो हमारा अकाउंट amalgamation है, जो हमारा amalgamation है, उस amalgamation के किसने बताया कि भाई ऐसे ऐसे काम करना है इसको, तो हमारा ए एस फोर्टीन बताता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर्टीन, ए एस चौदह बोलता है कि किस तरीके से आप अपनी कंपनी को amalgamation करेंगे, वो सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है। तो कई बार सवाल में आएगा कि आपको amalgamation करना है एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर्टीन, तो घबराने की जरूरत नहीं है, जितने भी चीजें हम सीखेंगे वो एज पर फोर्टीन ही सीखने वाले हैं। तो यहाँ पे देखा जाए तो मेथड्स हमारे तीन काम करने और तीनों काम करने के लिए दो मेथड्स हमें अवेलेबल है, मर्जर वाला और amalgamation वाला। तीनों काम में से सबसे पहला काम क्या सीखेंगे हम, परचेज कंसिडरेशन। अगली क्लास में सीख लेंगे बुक्स ऑफ बायर, उससे अगली क्लास में सीख लेंगे बुक्स ऑफ सेलर, उसके बाद कुछ एडजस्टमेंट दो तीन दिन चलाएंगे, बस चैप्टर हो जाएगा एंड हमारा। तो अब सबसे पहले हम इस पे नहीं आएंगे, मेथड पता है किसके ऊपर लगता है, मेथड ऑफ मर्जर इन दोनों पे लगता है। हम सबसे पहले क्या सीखने वाले हैं सर, सबसे पहले सीखने वाले हैं हम purchase consideration. Sir purchase consideration क्या है? जितना हम सामने वाले पार्टी को पेमेंट करेंगे उसे परचेज कंसिडरेशन बोला जाएगा। यहां पे दो मेथड्स हैं, इस कैलकुलेशन को करने के दो मेथड्स हैं हमारे पास। सर कौन कौन सा मेथड है? एक मेथड का नाम है नेट एसेट्स मेथड, बहुत आसान मेथड। और ये जब टेक्निकल टर्म्स में सीखते हैं ना तो ज्यादा दुख होता है कि भाई क्या पढ़ा रहे हैं, क्या समझ में आ रहा है। मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में सीखेंगे। और एक है हमारा नेट पेमेंट मेथड, जिसको परचेज कंसिडरेशन निकालना आ गया, बाकी कुछ बचता नहीं है। मेन यहीं पे बच्चे फंस जाते हैं क्योंकि शुरुआती अगर गलत कर दिया आगे बढ़ ही नहीं पाता। देखो नेट एसेट्स मेथड पता है क्या करता है, हालांकि ये सब आपने सीखा हुआ है लेकिन वहां पे नाम अलग था। नेट एसेट्स मेथड बोलता है जैसे मान लो एक्स लिमिटेड है और एक बड़ी बड़ी कंपनी है पी क्यू लिमिटेड। तो अब बताओ पी क्यू लिमिटेड बोलता है एक्स लिमिटेड भाई मैं तेरे को खरीद रहा हूं। तो जब इसको खरीदने लगेगा तो सबसे पहले कितने पैसे देना है उसका अंदाजा ये तो बोलेगा ही, ये तो बोलेगा, ये तो बोलेगा मेरे को सौ करोड़ रुपए में खरीद लो भाई, तुम पांच सौ करोड़ रुपए में खरीद लो। लेकिन सामने वाला कंपनी देखेगा ना कि सौ करोड़ के लायक है भी कि नहीं है तू। तो जब ये कंपनी इसको खरीदेगा ना, इसने इससे पूछा कि भाई बता तेरी कंपनी को कितने रुपए में मैं खरीद लूं, कितनी वैल्यूएशन तुम लगाते हो। इसने बोला हजार करोड़, दो हजार, जो मन में आया इसने बोल दिया। बोला रुक जा पहले हम भी देख लेते हैं तेरी औकात कितनी है। और इस केस के अंदर क्या करेंगे भैया, तेरे सारे एसेट्स ले लेंगे हम। एसेट्स मान लेते हैं इसके दस हजार या फिर दस हजार करोड़ के एसेट्स हैं, सारे एसेट्स ले लेंगे और वो एसेट्स लेंगे जो एक्टिव है। ऐसा नहीं कि एसेट साइड में आपने देखा था प्रॉफिट एंड लॉस है, देखा था आपने पिछले रिकंस्ट्रक्शन वाले में प्रॉफिट एंड लॉस था, वो भी ले लेंगे, ऐसा नहीं है। सारे एसेट्स ले लेंगे एक्टिव एसेट्स को और माइनस कर देंगे इसके सारे लाइबिलिटी। मान लेते हैं लाइबिलिटी इसका जो था वो था 9800 सीआर का। सर लाइबिलिटी के अंदर क्या चीजें नहीं ली जाएगी? लाइबिलिटी का मतलब यहां पे शेयर होल्डर फंड नहीं होता, लाइबिलिटी में शेयर होल्डर फंड नहीं होता। शेयर होल्डर फंड का मतलब sir equity share, preference share और रिजर्व एंड सरप्लस, ये हमारा लाइबिलिटी का हिस्सा नहीं है। तो बाकी क्या नॉन करंट लाइबिलिटी और करंट लाइबिलिटी फॉर्मेट का वीडियो मैंने डाला था आपके इसके अंदर कि आपको देखना है, जो बैलेंस शीट का पूरा फॉर्मेट बनाया हुआ था कि भाई ऐसे ऐसे देख लेना आप उसका। तो इसके अंदर देखा जाए तो आप सिंपल सी बात है भाई, तेरे ऊपर हजार करोड़ का एसेट्स है और तेरे ऊपर कर्जा है 9800 करोड़ का, तो मेरे हिसाब से तो तेरा 200 करोड़ की ही वैल्यूएशन बनती है। अगर मैंने तेरी कंपनी को 150 करोड़ में खरीद लिया तो ये चला फायदा हो गया इसको, और उस फायदे को कैपिटल रिजर्व में भेज देगा, अदर देन कैश में करते थे ना। और अगर इसने इस कंपनी को 250 करोड़ में खरीद लिया तो इसने महंगा खरीद लिया और उस पैसे को वो गुडविल में भेज देगा। यानी इसने बोला भाई तूने क्या बोला हमें नहीं पता, मैं तुझे बता रहा हूं तेरी कंपनी की जो एक्चुअल वैल्यूएशन है, तेरी कंपनी की जो एक्चुअल वैल्यूएशन है वो है 200 करोड़, बात खत्म। अब 200 करोड़ से इसकी मर्जी है ज्यादा दे दे या बिट कर दे, भाई 200 करोड़ की तो तेरी कंपनी है, मैं एक काम करता हूं तेरी कंपनी को एक सौ अट्ठानवे करोड़ में खरीदूंगा, दे रहा तो बता नहीं तो खत्म डील। अब ये बोलता है कि चल ठीक है यार एक सौ अट्ठानवे करोड़ में ले ले तू, तो इसने 2 करोड़ रुपए जो कमाया बोलेगा प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट को कहां भेज देगा, कैपिटल रिजर्व में। और अगर इसने बोला कि भैया तेरी कंपनी को चल मैं थोड़ा सा फालतू दे दूंगा, अच्छी कंपनी है तेरी, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, तो 201 करोड़ दे दूंगा। तो ऐसे सिचुएशन में 1 करोड़ जो इसने एक्स्ट्रा दिया इसके नाम और गुडविल का दिया है, इसने गुडविल भी खरीद लिया है। समझ रहे हो बात को? तो purchase consideration net assets method में क्या होगा, सारे एसेट्स को जोड़ लेंगे, लाइबिलिटी को जोड़ लेंगे, घटा लेंगे, जो बचेगा वो क्या होगा, परचेज। अब जो इसको 200 करोड़ रुपए देना है ना, इस देने को भी आपको समझना होगा कि भैया देना, मान लो डील डन हो गई 200 करोड़ की, तो ये 200 करोड़ क्या है बताओ मुझे, 200 करोड़ है क्या ये, परचेज कंसिडरेशन। चलो मैं एक आपसे सवाल पूछ लेता हूं, एक सवाल पूछ लेता हूं। एक कंपनी है जिसको खरीदना चाहता हूं, उसके पास है हमारा बिल्डिंग, जवाब देना। बिल्डिंग है एक लाख रुपए का, प्लांट एंड मशीनरी है दो लाख रुपए का, शेयर कैपिटल है एक लाख रुपए का, रिजर्व एंड सरप्लस है पचास हजार रुपए का, और उसके पास कर क्रेडिटर है मान लेते हैं बीस हजार रुपए का। आप बताइए इस कंपनी की मैंने आपको सारी बता दी क्या चीजें हैं इन कंपनी के पास, मुझे आप बताइए इस कंपनी को आप कितने में खरीदेंगे जिसमें आपका नो प्रॉफिट नो लॉस हो। ऐसा कितने रुपए में इस कंपनी को आप खरीद लेंगे? बोलो भैया ठीक है इतने में तो नो प्रॉफिट नो लॉस है। बताइए इस कंपनी को कितने में खरीदोगे, जल्दी जवाब दीजिए। सर सब क्लास रेगुलर कर दो। हाँ रेगुलर ही चल रही है पायल, आप शायद देखा नहीं होगा, कल भी क्लास हुई थी आज भी हो रही है, रेगुलर ही हो गई हो तो। एक बार पीछे से ऑन करना एमसीबी। एक बच्चा कह रहा है छह करोड़, भाई छह करोड़ कहां से आ गए? हजारों में खेल रहे हैं हम, लाखों में चल रहा है, छह करोड़ कहां से? बैच कोड की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे। कह रहे हैं दो अस्सी, दो अस्सी, काफी बच्चों का जवाब दो अस्सी आ रहा है, राजलक्ष्मी का भी दो अस्सी, और पहले भी गुनगुन कह रही है तीन बीस। तो भाई सिंपल सी बात है, मैं देखूंगा आप सामान खरीदने जा रहे हो मार्केट में, और सामान खरीदने जा रहे हो तो पहले देखो आपके एसेट्स कितने हैं। तो भैया एसेट्स जो है वो तीन लाख रुपए का है। मैंने कहा कि लाइबिलिटी में इसको मानना नहीं है, ये लाइबिलिटी का पार्ट ही नहीं है भाई साहब, कभी नहीं मानना इसको लाइबिलिटी का पार्ट, क्योंकि इनका तो लेन देन ही है। मालिक को बाहर करेंगे तू निकल जा, अब देखेंगे तेरी कंपनी में क्या बचा है फिर खरीदेंगे हम उसको, है ना, सिंपल सी बात है। ये कौन है? मालिक ही तो है ये। बोलेंगे पहले तू बाहर निकल जा, अब फिर हम देखेंगे तेरी कंपनी में क्या बचा और फिर हम वैल्यूएशन लगा लेंगे। मालिक को बाहर कर दिया, बचा क्रेडिटर, भाई दो लाख तो बीस हजार रुपए तो तूने पहले से ही कर्जा वर्जा ले रखा है, यानी दो लाख अस्सी हजार रुपए का इसका क्या है वैल्यूएशन। और इसी वैल्यूएशन को क्या नाम दिया? एक टेक्निकल अकाउंटिंग नाम, परचेज कंसिडरेशन। अब इसका तो मैंने ये डन कर दिया कि भाई तेरे को दो अस्सी मिलेगा, लेकिन अब ये बताओ दो अस्सी दोगे कैसे? मैंने बोला एक काम कर, अस्सी हजार ले ले कैश तू, तो कैश में कितना चला गया? अस्सी हजार। दूसरा बोला चल एक लाख रुपए का इक्विटी शेयर दे रहा हूं, एक लाख का क्या दे रहा हूं? इक्विटी शेयर। और बोला एक लाख और बच गया, चल चेक ले ले, बात खत्म।
यानी सबसे पहला काम है परचेज कंसिडरेशन निकालना, उसके बाद उसका पेमेंट कैसे करना, वो बड़ी सिंपल, वो सारी बातें क्वेश्चन आपको बताएगा, अपने मन मर्जी से कुछ भी नहीं करना। लेकिन हाँ, इन एसेट्स का आपको मार्केट वैल्यू नहीं बताया, इन लाइबिलिटी का मार्केट वैल्यू नहीं बताया, दैट मींस आपका अगर मार्केट वैल्यू मेंशन है तो ठीक, नहीं मेंशन तो आप क्या करेंगे उस सिचुएशन में जो वैल्यू था उसी को मार्केट वैल्यू मान के निकाल लेंगे। जैसे इसका मार्केट वैल्यू नहीं बताया तो नहीं लिया। सपोज करो मैं इसका मार्केट वैल्यू बताता भैया डेढ़ लाख है, तो आपका जवाब बदल जाता, सर डेढ़ लाख दो साढ़े तीन लाख का तो एसेट्स है और उसमें से बीस माइनस कर दो, यानी तीन लाख तीस हजार रुपए का हो जाता उसका वैल्यूएशन। तो ये कौन सा मेथड हम मैं, मैं जो बता रहा हूं अभी कौन सा मेथड चल रहा है, नेट एसेट्स मेथड। सर सवाल में कभी भी बहुत क्वेश्चन में कह देता है नेट एसेट्स मेथड से करो, बहुत क्वेश्चन में कह देता है नेट पेमेंट मेथड से करो, लेकिन मुद्दे की बात है जब कुछ ना कहे तो जो आपको अच्छा लगे वो कर लो। ये वाले में थोड़ा कैलकुलेशन ज्यादा है क्योंकि सारा एसेट सजा के लिखोगे, फिर लाइबिलिटी ढूंढ के माइनस करोगे, लंबा लगेगा टाइम। इस वाले मेथड में कुछ भी नहीं है, सिंपल हो जाता है। तो ये पहले हम एक सीखेंगे फिर दूसरे पे आएंगे, ठीक है ना। तो अगर मैं इसके फॉर्मेट की बात करूं, ये सब हटा देते हैं बातें को। अगर मैं इसके फॉर्मेट की बात करूं परचेज कंसिडरेशन में, और ये चैप्टर आपके काफी सारे चैप्टर को आगे चल के लिंक करेगा। सबसे पहले ले लेंगे हम एसेट, और एसेट्स का भी क्या लेंगे हम, मार्केट वैल्यू। एसेट्स में क्या क्या ले लेते हैं देखते हैं। सर एसेट्स में मशीनरी हो सकता है, सारा एसेट्स तो नहीं लिख सकते लेकिन फिर भी लिख देते हैं। एसेट्स में गुडविल हो सकता है, एसेट्स में फर्नीचर हो सकता है, ये सारा हमारा एसेट है। और सर बस फिक्स लोगे क्या? नहीं, कैश भी हो सकता है, कैश भी ले लेंगे उससे, ऐसा नहीं कि कैश बोलेंगे मालिक तू कैश लेके निकल जा, कैश भी बोलेंगे छोड़ के जाना है, बस मालिक को निकालना है। स्टॉक भी हो सकता है, मैं सिर्फ एग्जाम्पल ले रहा हूं, ठीक है, एंड एक्सेट्रा कर देता हूं। जितने एसेट्स सोच सकते हो, जितने एसेट्स आपने सुने हैं सारे आ जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ वो एसेट्स को कंसीडर नहीं करेंगे जिस एसेट्स की मार्केट में वैल्यू नहीं होता, जिसको वैल्यूलेस एसेट्स कहते हैं या फिर फिक्टिशियस एसेट्स कहते हैं। उसमें क्या क्या आ सकता है सर वैल्यूलेस एसेट्स या फिक्टिशियस एसेट्स में?
वैल्यूलेस एसेट्स मतलब ऐसा एसेट्स जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, फालतू फंड में हम लेके घूम रहे हैं। इसमें number one statement profit and loss का लॉस बेकार है भाई। Discount on debenture, preliminary expense और अंडरराइटर कमीशन। ये जितने भी एसेट्स लिखे हैं मैंने, ये सारे बैलेंस शीट के एसेट्स में आते तो हैं, लेकिन ये एसेट्स नाम मात्र एसेट्स है, इस एसेट्स का कोई लेना ही देना नहीं होता, इससे कभी पैसे वैसे नहीं मिलते। तो जब आप कुछ खरीदने जाओगे तो कूड़ा कबाड़ा थोड़ी ना खरीदोगे, सारी चीजें देख के खरीदोगे, जो अच्छी चीज है वही खरीदोगे आप। तो सेम बात है यहाँ पे, ये सारी एसेट्स से कुछ मिलने वाला नहीं है, बोलेंगे भाई ये नहीं लूंगा, ये छोड़ दे भाई, वैल्यूएशन लगाऊंगा तो इसको छोड़ के ही लगाऊंगा, ठीक है। इसके बाद माइनस कर देंगे सर, यहां से लिख लेंगे हम लाइबिलिटी, लेस, लेस कर देंगे लाइबिलिटी। सर लाइबिलिटी में क्या हो सकता है, मैंने बताया शेयर होल्डर फंड नहीं लेना। अगर मैं बोलूं शेयर होल्डर फंड तो ये लाइबिलिटी। अब शेयर होल्डर फंड में क्या क्या आता है sir, equity share capital, preference share capital, reserve and surplus, any kind of reserve and surplus, चाहे जनरल रिजर्व हो, फ्री रिजर्व हो, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व हो, चाहे आपका और भी कोई रिजर्व आता है वो यहां आ जाता है। लाइबिलिटी में ले लेंगे creditor, bills payable, debenture etcetera, loan वगैरह सब है सर, इसमें सब कुछ है, लोन वोन जितना सोच सकते हो, मेरे पास जितनी स्पेस है मैं उतनी बातें लिख रहा हूं। ये हो गया लाइबिलिटी, ये हो गया लाइबिलिटी। आप सारे एसेट्स को लिखोगे, यहां टोटल कर देना, उसमें से सारी लाइबिलिटी को माइनस करते जाना, सारे लाइबिलिटी को माइनस करते जाना, जो निकल के आएगा उसे क्या बोलेंगे, परचेज कंसिडरेशन। अब ये हो गया परचेज कंसिडरेशन निकालना। अब इसके भैया दोगे कैसे कैसे इसके पेमेंट, उसको बोला जाता है डिस्चार्ज ऑफ परचेज कंसिडरेशन। तो नए नए वर्ड्स आएंगे, नए नए वर्ड्स से घबराने की जरूरत नहीं है, मतलब वही होता है जो नॉर्मल बोलचाल में करते हैं। तो आपकी इस ये, ये काम मैं अगर आपको याद दिलाऊं ना तो बारहवीं क्लास में कर चुके हो आप, अदर देन कैश में।
जब अदर देन कैश निकालते हैं हम, तब उसके अंदर एक आता है कि सारे एसेट्स को डेबिट क्रेडिट करो, ऊपर आ रहा है तो गुडविल लिखो, नीचे आ रहा है तो वही चीज तो है ये। और वहां पे भी मार्केट वैल्यू लिया जाता है। वहां पे इतना डिटेल में इसको नहीं समझाया जाता क्योंकि वहां पे ये चैप्टर नहीं समझाया जा सकता बच्चों को, क्योंकि लेंदी पड़ जाता है। यहां ऊपर पर्टिकुलर तो लिख ही दो, ठीक है। अब इसके ऊपर एक सवाल कर लेते हैं, है ना, इसके ऊपर एक सवाल कर लेते हैं जिसके अंदर हमें क्लियरिटी मिल जाएगी कि भैया इस सवाल का कैसे करें। ये आपकी किताब का क्वेश्चन है और किताब में भी है और बाकी टेन ईयर में भी है। एक सवाल आपके सामने गिवन है, बहुत सिंपल सा सवाल है, इसमें खूब सारे एसेट्स, खूब सारे लाइबिलिटी गिवन है। कहता है purchase consideration net assets method से निकालो। भैया कोई बड़ी बात नहीं है, सारे एसेट्स को जोड़ लेंगे, लाइबिलिटी घटा लेंगे, आंसर आ जाएगा। तो एक एक करके फटाफट देखते हैं, अगर आप ये निकाल पाए और ये समझ पाए तो मतलब समझ में आ रहा है। सर ये क्वेश्चन जो है वो जे आर मोंगा का ही सवाल है, क्योंकि आजकल बड़ी दिक्कत हो रही है ना बताओ तो। जे आर मोंगा का सवाल है ये। सबसे पहले क्या लिख लेंगे हम, एसेट, ठीक है, सारा एसेट्स लिख लेंगे, बाद में लेस लाइबिलिटी कर देंगे। फटाफट देखते हैं सारे एसेट्स में क्या क्या है भाई साहब। सर एसेट्स में अब इसके साथ साथ ना हमें मार्केट वैल्यू लेना है। यहाँ पे एसेट्स बिल्डिंग कह रहा है दो चालीस, नीचे कह रहा है नहीं भैया दो लाख है तो हम दो लाख लेंगे मार्केट वैल्यू। अब यहाँ कहता है भैया बिल्डिंग देखो दो लाख, अरे मैंने तो ऐसे ही बोला ये दो लाख ही बोल गया ये तो। बिल्डिंग कितना है हमारा दो लाख, तो भाई बिल्डिंग लेंगे, बिल्डिंग है हमारा दो लाख। चलो इसको कट लगा देते हैं, ये हो गया। प्लांट एंड मशीनरी कहता है चार पैंसठ का है, इसको भी कट लगा देते हैं भाई तेरा कुछ काम नहीं है। चार लाख पैंसठ हजार। कहता है फर्नीचर भाई छत्तीस हजार रुपए का है, भाई फर्नीचर तेरा भी कोई काम नहीं है। अब कोई बच्चा ये नहीं सोचे सर इतना महंगा इतना सस्ते में कैसे ले रहे हो, इसके क्या होगा लॉस प्रॉफिट, वो सब एडजस्ट हो जाएगा बाद में।
फर्नीचर छत्तीस। जो इसके कहानी कुछ बच्चे सोचते हैं कि सर इसके बीच का जो डिफरेंस है चालीस हजार रुपए बिल्डिंग के अंदर, वो कहाँ कहीं नहीं ले जाएंगे, लेके जाएंगे आगे वाली अकाउंटिंग है ना, दो बुक्स बचे हुए, books of buyer books of seller, तब देखेंगे इसको, अभी नहीं देखना हमें। इन्वेंट्री स्टॉक भैया एक बीस का, भैया इन्वेंट्री इन्वेंट्री नब्बे का, इसे काट दो। इन्वेंट्री कितने का कह रहा है, बीच में एक एसेट रह गया था, क्यों रह गया था, क्योंकि यहीं पे इसका, तो यही लेंगे इन्वेस्टमेंट का। इन्वेस्टमेंट कितना लेंगे? और ये सवाल दस नंबर में पिछली बार भी आया था, मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि आता है, मैक्सिमम टाइम तक आता है, सिर्फ परचेज कंसिडरेशन निकालो, दस नंबर ले जाओ। आगे debtor subject to provision ten percent doubtful debts, कहता है भैया डेटर में इसमें डाउटफुल डेट्स माइनस कर दो। ओके ठीक है सर, डेटर कैसे लिखेंगे देखो, डेटर कितने का था, तीन लाख बारह हजार, लेस कर देते हैं प्रोविजन टेन परसेंट इकतीस, क्या आया माइनस करके दो लाख, ठीक है। चलिए अब आगे कहता है गुडविल फाउंड निल, कहता है भैया अगर इसमें गुडविल दिख रहा है ना तो उसे जीरो मान लो। जीरो मानने का मतलब यहां दिखा ही मत, ठीक है ना, दिखाना ही नहीं है। अब बात करते हैं भैया बिल्स रिसीवेबल, इसके बारे में कोई कहानी कह नहीं रहा। आगे कहते हैं देयर वाज अ लाइबिलिटी छब्बीस हजार अगेंस्ट वर्कमैन कंपनसेशन फंड, देखते हैं आगे। एक्चुअल टैक्स लाइबिलिटी, ठीक है आगे देखेंगे। रियलाइजेबल एक्सपेंस, उसे भी आगे देख लेंगे। और preference share holder to be paid in cash, आगे देख लेंगे क्या करना है। Balance to be paid equity share holder सौ रुपए हम बैलेंस पेड करेंगे, वो पेमेंट की बात कर रहा है। जो ये वाली लाइन है ना, ये दो लाइन किसकी बात कर रहा है सर, पेमेंट यानी डिस्चार्ज करने वाली बात कर रहा है जिसको हम देंगे। तो हम देखा जाए तो और एसेट्स की बात कर लेते हैं सर। डेटर हो गया, बीआर के बारे में कुछ नहीं बोला तो इसी को मार्केट वैल्यू मान लीजिए बीआर में। तो बीआर कितने का होगा सर, और बीआर के बाद क्या होगा, cash in hand. Cash in hand कितने का है, कैश इन हैंड के बाद क्या है, ये आ गया कैश एट बैंक कितने का? एक लाख। अब देखो ये आ गया प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, बताया था ना ये बेकार एसेट्स है। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, क्या इस एसेट्स को मैं खरीदूँगा? मैं नहीं लूँगा इस एसेट्स को भाई, छोड़ दो इसको। फिर समझ में आ रहा है बात आपको? आगे देखते हैं भाई, इक्विटी शेयर तू तो मालिक है, तेरा कोई काम नहीं है। प्रेफरेंस शेयर तू भी कहीं ना कहीं छोटा मालिक है, इसका भी कोई काम नहीं है। अब बाकी ले लेते हैं। रिजर्व एंड सरप्लस तेरा भी काम नहीं, सिक्योरिटी प्रीमियम तेरा भी काम नहीं, पी एंड एल तेरा भी काम नहीं, वर्कमैन कंपनसेशन फंड तेरा भी काम नहीं। अब ये सारे लाइबिलिटी है। तो सबसे पहले हम माइनस क्या क्या कर देते हैं यहाँ से, पहले टोटल कर लेंगे ना, लेस कर देंगे यहाँ। टोटल करने के बाद हम लेस करेंगे सर, लेस करेंगे लाइबिलिटी। सर लाइबिलिटी में सबसे पहले टेन परसेंट डिबेंचर है। कुछ बातें बता रहा था शायद ये लाइबिलिटी के बारे में, कहता था देयर वाज अ लाइबिलिटी छब्बीस हजार अगेंस्ट वर्कमैन कंपनसेशन फंड, यानी छब्बीस हजार देना है, तो ये लाइबिलिटी मेरे ऊपर आ गया। तो मैं बोलूँगा भाई रुक जा, तेरे एसेट्स इतने तो हैं और तूने कुछ उधर उधर के भी लाइबिलिटी बाहर वाले भी मांगने आ रहे हैं, उसको भी मैं माइनस करूँगा, तब तेरी वैल्यूएशन लगाऊँगा नेट में। ऐसा नहीं कि तेरे बैलेंस शीट में लिखा है वही सिर्फ होगा, इधर उधर से जो मांगने आ रहे हैं ना, परेशान कर रहे हैं कि भाई मेरा भी पैसा है, मेरा भी पैसा, तो तू एक बार निपट ले, देने हैं नहीं देने, अगर तू बोलता है देने हैं तो मैं माइनस करके करूँगा आगे का। तो सेम यहाँ पे अभी देख लेते हैं और लाइबिलिटी क्या, बिल्स पेबल, बिल्स पेबल कितना है? अरे ये तो लिखा नहीं डिबेंचर, एक लाख। बिल्स पेबल, क्रेडिटर दो लाख, थोड़ा स्पेस कम पड़ रहा है, थोड़ा स्मॉल कर दे। क्रेडिटर कितने का? दो लाख। प्रोविडेंट फंड भी लाइबिलिटी होता है सर, ये एम्प्लॉय को दिया जाता है, कितने? और प्रोविजन फॉर टैक्स भी लाइबिलिटी का पार्ट होता है। लेकिन, लेकिन यहाँ पे इसने बता दिया भैया एक्चुअल टैक्स चालीस हजार ही है, ऊपर बत्तीस लिख रखा है ना, लेकिन अब देखो ये कहता है वर्कमैन कंपनसेशन छब्बीस हजार, वैसे तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व होता है, लेकिन बाद में बोला भैया छब्बीस हजार ना एक एम्प्लॉय को देना है, तो मैंने बोला ठीक है भाई देना है तो मैं लिख देता हूँ लाइबिलिटी में वर्कमैन कंपनसेशन पेड करना पड़ेगा कितना, यानी आप समझ रहे हो क्वेश्चन का सेंस, ये ना आप कुछ भी ऐसा एक्स्ट्रा मतलब कि बहुत बड़ी चीज नहीं है, अगर आप रियल लाइफ में अगर आपके सामने ये सिचुएशन आ जाए यही करोगे आप।
उसका वैल्यूएशन निकालने के लिए कि भाई देख तेरे इतने एसेट्स थे और इतने लाइबिलिटी बन रहे हैं, एक तेरे उसके भी तो देने हैं, वो भी तो माइनस करूंगा बाहर वाले के, तो जो बाहर वाले के एडजस्टमेंट में दे रखे हैं। इसके बाद आगे कहता है सर टैक्स भी देना है भैया, तो टैक्स मैं वैसे प्रोविजन लेता, लेकिन नीचे बोल रहा है चालीस है तो भैया मैं चालीस ही लूंगा। अब ये प्रोविजन नहीं लूंगा क्योंकि इसी के बारे में नीचे बोला गया है। कहता है रियलाइजेशन एक्सपेंस एस्टिमेटेड पंद्रह हजार। भाई तेरी कंपनी को जब रियलाइजेशन होगा borne by the Sakshi limited. अब साक्षी लिमिटेड देखते हैं, इसके ऊपर आगे चर्चा करना बाकी है। है कौन सी कंपनी भाई? भावना लिमिट, भावना लिमिटेड है। तो भैया भावना लिमिटेड को खरीदा जा रहा है और साक्षी लिमिटेड बॉन्ड करेगा। साक्षी लिमिटेड का मतलब खरीदने वाला कंपनी होगा साक्षी लिमिटेड। कहता है balance to be paid equity share of Sakshi limited, खरीदने वाला है। तो अब ये हो सकता है यहाँ पे दो सिचुएशन हो सकता है। अब ये क्या होता है सर, रियलाइजेशन एक्सपेंस आपने डिसोल्यूशन में पढ़ा है, कंपनी को बंद करने का खर्चा। अब कंपनी को बंद करने का खर्चा ऐसा हो सकता है जैसे सामने वाली कंपनी एकदम मरी हुई कंपनी है, वो बोले भाई खरीदना है खरीद, नहीं खरीदना मत खरीद, मेरे को इंटरेस्ट है, मैं बोला मैं खरीद रहा हूं। अब रियलाइजेशन होगा तो मैं बोलूंगा रहने दे तू ये खर्चा मत दे, मैं ही दे देता हूं। तो यानी बायर कंपनी इसका बियर करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है कि मैं दे दूंगा। और दूसरा एक तरफ ये हो सकता है सेलर कंपनी बोल दे, जो बिक रहा है कंपनी उसे सेलर कंपनी बोलते हैं और जो कंपनी खरीद रहा है उसको बायर कंपनी बोलते हैं। तो एक सेलर कंपनी बोल दे ठीक है कोई बात नहीं भाई, मैं इसके खर्चे रियलाइजेशन के खुद ही दूंगा। तो अगर इस खर्चे को बायर कंपनी दे रहा है तो एक तरीके से उसके पॉकेट से पैसे जा रहे हैं और ये सारे भी उसी के पॉकेट से पैसे जाएंगे, तो रियलाइजेशन एक्सपेंस यहां आ जाएगा। अगर भावना लिमिटेड कहता है कि भैया इस रियलाइजेशन एक्सपेंस को मैंने पेड करना है तो इसकी चिंता मत कर, तू बता इस बैलेंस शीट को देख के मेरे को कितना देगा, मैं समझ लूंगा उसका, तो उसका मतलब भैया रियलाइजेशन एक्सपेंस का कोई मतलब नहीं रहता, ठीक है ना। तो यहां पे कितने का है सर, पंद्रह हजार। अरे ये तो बहुत ऊपर जा रहा है ये तो, चलिए यहां लिख देंगे, हाँ दिख तो रहा है। इसके आगे बोलता है preference share holder are to be paid cash. जो भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर बनता है इसके अंदर देने के लिए उसको कैश में दे देंगे, बैलेंस जो भी है वो इक्विटी शेयर होल्डर को दे देंगे सौ रुपए वाले शेयर, यानी थोड़े से कैश पकड़ाने वाले हैं इनको और थोड़े से शेयर्स देने वाले हैं, तो वो हम देख लेंगे, इसका कोई रोल नहीं रहेगा इसमें, ठीक है ना। तो मैंने दो बातें बताई थी, एक तो परचेज कंसिडरेशन निकालना और एक डिस्चार्ज करना। तो लास्ट की दो लाइन क्या कह रहा है, डिस्चार्ज करना। डिस्चार्ज तो बाद में करेंगे, पहले निकाल तो लो कितने पैसे देने। तो अगर हम टोटलिंग करें तो भैया एसेट्स कितने के गए, आप बता रहे हो इसलिए मैं भरोसा कर रहा हूं, गलत होगा तो भैया बच्चे देख लेना। कितने, चौदह लाख दो हजार आठ सौ, ठीक है, ये सब माइनस है, ब्रैकेट लगा देते हैं, माइनस करके आठ लाख इक्यावन हजार आठ सौ। भाई लाइव क्लास वाले बच्चे भी देख लें क्या यही आ रहा है या उल्ट सुल्ट कुछ आगे पीछे बोल दिया। अभी रियलाइजेशन एक्सपेंस पे करेंगे, रिपीट करेंगे, दिखाना साक्षी वाला।
माइनस अच्छा माइनस करने।
चलिए देखते हैं, एक छोटा सा मैं इसमें चलो कर देता हूं, आप पहले टोटलिंग करना। बच्चे कह रहे हैं सर ये वाला समझा दो, रियलाइजेशन एक्सपेंस वाला थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है, ये समझ में नहीं आ रहा। तो मैं रियलाइजेशन एक्सपेंस को ना यहां पे एक वर्ड मैंने इग्नोर कर दिया था, बॉन्ड बाय साक्षी लिमिटेड। अब इस क्वेश्चन में क्लियरिटी नहीं है कि कहता है the following balance have taken from the books of account Bhavna limited और साक्षी लिमिटेड कौन है, बायर कंपनी है। अब इसको देने के लिए तैयार कौन है, साक्षी लिमिटेड देने को तैयार है। तो मैं सिंपल सी एक बात लिख देता हूं, अगर बॉन्ड वर्ड होगा कि भैया बायर कंपनी इसको देने के लिए तैयार है तो पीसी का पार्ट मत मानना। अगर सेलर कंपनी यहाँ पे, या फिर मैं इसको ना कट कर देता हूं, इस एडजस्टमेंट को कट कर देता हूं, इस एडजस्टमेंट को कट कर देते हैं क्योंकि आगे इस पर डिटेल डिस्कशन है, ठीक है ना। तो इस एडजस्टमेंट को कट कर देते हैं, बाकी इसको लेना नहीं है, मैंने ले लिया था क्योंकि वहां बॉन्ड लिखा हुआ था, ये लो हटा देते हैं। अब बताना मुझे, हाँ सीपी क्या CP,
रियलाइजेशन अकाउंट में
PC purchase consideration, CP नहीं बोल रहा पीसी बोल रहा हूं भाई। अब बताओ कितना आ रहा है, आठ छियासठ। अब भैया आठ लाख छियासठ हजार आठ सौ आ गया, ठीक है। अब क्वेश्चन में कहना है इसका पेमेंट कैसे करोगे, मैंने बोला पेमेंट कैसे करोगे, लास्ट के दो एडजस्टमेंट बोल तो रहा है, कहता है लास्ट के दो एडजस्टमेंट भाई प्रेफरेंस शेयर होल्डर जितने भी थे ना उसके कैश दे दो, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर दो लाख थे तो दो लाख दे दो कैश, और बाकी के दे दो इक्विटी शेयर कैपिटल। कहता है बाकी के सौ रुपए वाले इक्विटी शेयर कैपिटल दे दो, तो बाकी का आपका आ जाएगा छह लाख। तो, तो अगर देखा जाए सौ से डिवाइड कर देंगे तो छियासठ सौ अड़सठ इक्विटी शेयर इशू कर देंगे, दैट्स इट। इसका परचेज कंसिडरेशन से कोई लेना देना अभी नहीं है फिलहाल, बस ये बता दिया जाता है डिस्चार्ज। बाकी हाँ जब बुक्स ऑफ बायर बनाते हैं तो बहुत काम आता है। पहला सवाल देखिए, कोई दिक्कत सरिता? मैंने रियलाइजेशन एक्सपेंस हटा ही दिया, बताइए कोई दिक्कत? तो हमारा है परचेज कंसिडरेशन। परचेज कंसिडरेशन में एक नेट एसेट्स मेथड में हमने क्या सीखा था सर, सारे एसेट्स की मार्केट वैल्यू ले लीजिए और लेस कर दीजिए सारी की सारी लाइबिलिटी, तो हमारे पास ये आ जाएगा। इसके बाद हम नेट पेमेंट मेथड की बात करें तो नेट पेमेंट मेथड के अंदर हमें क्या करना है और इसमें एसेट्स जब लेंगे तो इन एसेट्स को कंसिडर नहीं करना, ये सीखा था। नेट पेमेंट मेथड बहुत आसान है सर, बहुत आसान कैसे कह सकते हैं, देखिए मैं इसको इरेज कर दूं, यहीं पे नेट पेमेंट मेथड बना दें ताकि सही रहेगा। नेट पेमेंट मेथड समझना, मैं समझना एक छोटा सा example, X Y Z limited है और एक मान लेते हैं Shiksha Dham लिमिटेड है, और मैंने क्या करा, एक्स वाई जेड लिमिटेड को खरीदना है मुझे, मैंने डिसाइड किया है कि इस कंपनी को खरीद लेते हैं, और खरीदने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, बात किससे करने पड़ेंगे, इसके शेयर होल्डर फंड से बात करना होगा। यानी मैंने बोला भाई तेरा क्या एसेट्स है, व्हाटएवर तू समझ, तू इधर आ जा, share holder fund. Share holder fund के अंदर इसका रिजर्व एंड सरप्लस हो गया, इक्विटी शेयर हो गया, प्रेफरेंस शेयर हो गया। मैंने बोला कि भाई देख ऐसी बात है, मैं तेरी कंपनी को खरीदूंगा, क्योंकि मालिक तो यही है। मैंने कहा मैं तेरी कंपनी को खरीदने जा रहा हूं, और तेरी कंपनी को जब मैं खरीदने जा रहा हूं तो तू बता मैं जो दूंगा अगर तुझे पसंद आता है तो ले ले, अदरवाइज फिर मैं तेरी कंपनी को नहीं खरीदूंगा। इसने कहा सर मेरे एसेट्स हैं, मेरे लाइबिलिटी है, मेरे ये है, मेरे मैं वो सब मुझे नहीं पता, मेरे को तेरी कंपनी पसंद आई है और मैं तेरे को ये ये चीजें दे रहा हूं, मैं तेरे को दस लाख रुपए दे रहा हूं नगद, मैं अपनी कंपनी के मैं तुझे शेयर्स दे रहा हूं जिसकी कीमत बीस लाख बनती है, अपनी कंपनी के मैं प्रेफरेंस शेयर दे रहा हूं जिसकी कीमत तेरे बनता है दस लाख रुपए, और ये तीन पेमेंट मैं तुझे दे रहा हूं और टोटल तू लगा ले चालीस लाख रुपए तुझे मिल रहे हैं। अब तू जो मर्जी समझ, मेरी तरफ से तेरी कंपनी की औकात कितनी है, चालीस लाख, जो कि मैं देने के लिए रेडी हूं, अगर तू दे सकता है तो बता, नहीं दे सकता तो बात ही खत्म। यानी पहले वाले केस में हमें नेट एसेट्स वाले केस में इसके सारे एसेट्स लाइबिलिटी के बाद हमें सामने वाले कंपनी का वैल्यूएशन करना पड़ता था, सामने वाली कंपनी की एक औकात पता करनी थी कि कितने में उसे खरीदा जाएगा। लेकिन इस वाले में हम उसकी वैल्यूएशन नहीं करेंगे, एक अंदाजा ले लेंगे कि इस कंपनी में इतने में खरीद लेंगे। तो सेम मैंने कहा कि भाई तेरी कंपनी को खरीदा जाएगा इतने में, मैं पूरा पेमेंट या तो मैं बोल दूंगा भाई तेरी कंपनी को दो करोड़ में खरीद रहा हूं और उसके बदले ले इतने कैश, इतने इक्विटी, इतने प्रेफरेंस, ठीक है ना। और सिर्फ किससे बातचीत चलेगी, और अगर मैंने कहा भाई तेरी कंपनी के अंदर डिबेंचर भी है ना, और उस डिबेंचर वाले को मैं अपनी कंपनी के डिबेंचर दे दूंगा, तो इसमें इसका क्या फायदा भाई? लाइबिलिटी वाले को तू लाइबिलिटी दे रहा है, तो जब तू मेरी कंपनी को खरीद रहा है तो उस सिचुएशन में सारी चीजें तो देना ही देना है तुझे, लाइबिलिटी वाले को लाइबिलिटी देना है, एसेट्स अब सारा तुम्हारा ही हो जाएगा। तो मैं इसको जो जो दूंगा, कुछ भी दे दूं इन मालिक को, वो सारा का सारा जोड़ के परचेज कंसिडरेशन कैलकुलेट होगा। चाहे मैं उसको कैश दे दूं, चाहे मैं उसको चेक दे दूं, चाहे मैं उसको बीआर दे दूं, चाहे मैं उसको प्रेफरेंस शेयर दे दूं, चाहे मैं उसको इक्विटी शेयर दे दूं, चाहे मैं उसको अपनी कंपनी के डिबेंचर्स दे दूं फ्री में कि ले भाई डिबेंचर तेरे को बाद में पैसे मिल जाएंगे, कुछ भी दिया जा सकता है। तो अगर कुछ भी मैं इसको देने के लिए तैयार हूं, that is उन सभी का टोटल क्या होगा, परचेज कंसिडरेशन। तो पेमेंट मेथड कितना आसान है, उसके अंदर इतना ज्यादा झंझट नहीं है। पेमेंट मेथड में अगर देखा जाए ना, तो मैं क्या करूंगा, पेमेंट मेथड में, नेट पेमेंट मेथड के अंदर मैं उसे कितना इक्विटी शेयर कैपिटल दे रहा हूं, मैं उसे कितना प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दे रहा हूं, मैं उसे कितना कैश दे रहा हूं, या मैं उसे कितना डिबेंचर दे रहा हूं, यानी एनी काइंड ऑफ मैं कुछ भी उसे दूंगा, इन सभी को जोड़ दिया जाएगा। और जैसे ही इन सभी को जोड़ा जाएगा, उन सभी को जोड़ने के बाद हमारा ये क्या माना जाएगा सर, ये माना जाएगा हमारा परचेज कंसीडरेशन। मतलब देखो तो इसका ना एक पार्ट जो हम पहले निकाल के जो उसको देते थे ना इसके अंदर कि तेरे को ये दे देंगे ये दे देंगे, यहां डायरेक्टली ये हो जाता है। तो ये परचेज कंसिडरेशन माना जाता है। यहां पे कुछ चीजें सावधानी रखनी है जो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। अब मैंने कहा, अब मुझे जवाब दीजिएगा, चलिए आ जाते हैं, हम क्वेश्चन भी करेंगे और साथ के साथ फिर कॉन्सेप्ट भी करेंगे। मैंने क्या कहा, यही क्वेश्चन ये वाला कर लेंगे। मैंने कहा भैया एक्स है, भैया वाई है, भैया जेड लिमिटेड कंपनी है, इस कंपनी को एक्वायर किया और इसका शेयर होल्डर है और इसका डिबेंचर भी है। जब मैं इस कंपनी को खरीदूंगा, जब एसकेडी लिमिटेड इस कंपनी को खरीद लेगा, तो क्या मैं इस कंपनी के शेयर होल्डर को पेमेंट करने के बाद इसके सारे लाइबिलिटी पे मेरा अधिकार है और इसके सारे एसेट्स पे भी मेरा अधिकार है। इसका मेरा कहने का मतलब है कि इसके जितने भी लाइबिलिटी उसकी पेमेंट करने की जिम्मेदारी मेरी बन जाएगी और जितने भी एसेट्स है उसको बेचना या फिर अपने एसेट्स में मर्ज करने की जिम्मेदारी मेरी बन जाएगी। यही कहानी होगी। अब मैंने कहा कि भाई देख शेयर होल्डर, मैं तुझे क्या दूंगा, इक्विटी शेयर कैपिटल दूंगा, मैं तुझे क्या दूंगा, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दूंगा, दस रुपए का ये दूंगा, बीस रुपए का ये दूंगा, तुझे कैश भी पांच रुपए दिया जा, और उसके बाद तेरे जो डिबेंचर होल्डर है इसको मैं क्या करूंगा, सौ रुपए इसको मैं दे रहा हूं। तो यहां पे बच्चे सोच लेते हैं कि सर पीसी क्या होगा, पीसी इसका बीस पच्चीस तीस पैंतीस हो गया और सौ आप डिबेंचर वाले को भी दे रहे हो, तो आप ध्यान से सोचना जो मालिक को दिया जाएगा वो पीसी है, इसके लाइबिलिटी का जो पेमेंट कर रहे हैं वो पीसी का पार्ट नहीं है। अगर मैं इसे कहूंगा तेरे को मैं डिबेंचर भी दे रहा हूं जिसके पेमेंट बाद में ली हो ना, तू पैसे वापस तो दूंगा रिडम्पशन के टाइम पे, मैं तेरे से डिबेंचर दे रहा हूं, मान लेते हैं बीस रुपए का, मैं तुझे दे रहा हूं, तो ये पचपन रुपए काउंट हो जाएगा।
अगर इसके मालिक को डिबेंचर दिया जा रहा है that is part of purchase consideration, लेकिन इसके डिबेंचर होल्डर को ही डिबेंचर देके डिस्चार्ज किया जा रहा है तो वो परचेज कंसिडरेशन का पार्ट नहीं माना जाएगा। समझ रहे हो बात आप? तो ये बिल्कुल बेसिक सा पॉइंट था। तो मेरे हिसाब से आप देखोगे कि नेट पेमेंट मेथड जो है, नेट पेमेंट मेथड जो है, तो ऐसे सिचुएशन में नेट पेमेंट मेथड जो है, ऐसे सिचुएशन में नेट पेमेंट मेथड के अंदर हमारा बहुत आसान सवाल बन जाता है। और आपको इधर उधर की बातें बोलेगा, लेकिन आपको इस क्वेश्चन में से पिक क्या करना है कि भाई मालिक को तुम क्या दे रहे हो उसको ढूंढ के निकालना है। आपको बहुत सारी बातें कहेगा कि इसको दे दिया, उसको दे दिया, फलना दे दिया, ये दे दिया, लेकिन आपको ढूंढ के क्या निकालना है सवाल में से कि मालिक को क्या पेमेंट हो रहा है सामने वाले को, वो निकालना है। तो अगर हम मालिक की बात करें, जो सामने वाले का पेमेंट है वो निकालना है। अब ये आपके बुक के अंदर भी सवाल है और वैसे भी है, और मैं अभी बाद में डिस्कस करेंगे। Total assets, total net payment method के हिसाब से कहता है रजनीगंधा, रजनीगंधा लिमिटेड एक कंपनी है, एब्जॉर्ब बाय वसुंधरा लिमिटेड। इसका मतलब वसुंधरा लिमिटेड ने रजनीगंधा लिमिटेड को खरीद लिया, मिला लिया अपने में। The consideration being take over liability, consideration में इसने लाइबिलिटी टेक ओवर किया, तो करना ही पड़ेगा भाई लाइबिलिटी, जब तुम इस कंपनी को खरीदोगे तो इसके सारे लाइबिलिटी और एसेट्स की तुम्हारी जिम्मेदारी बनती है। कहता है the payment cost of absorption a part of purchase consideration. कहता है जो पेमेंट कॉस्ट ऑफ एब्जॉर्प्शन यानी जो लिक्विडेशन का एक्सपेंस होता है, मैंने बताया था ना लास्ट क्लास के अंदर था रियलाइजेशन एक्सपेंस, तो वो बोला गया इसको पार्ट मान लीजिए परचेज कंसिडरेशन का, नॉट एक्सीडिंग बीस हजार, बीस हजार, जबकि एक्चुअल कितना हुआ था साहब सत्रह हजार, बीस हजार से ऊपर नहीं होना चाहिए, एक्चुअल सत्रह हजार। अगर इक्कीस होता तो बीस ही लेते और बीस से कम हो गया तो हम कम लेंगे, सीधी सी बात है, ठीक है। इसके बाद आगे देखा जाए, आगे कहता है the payment made to debenture, एक लाख रुपए डिबेंचर पेमेंट करेंगे टेन परसेंट प्रीमियम पे, नाइन परसेंट डिबेंचर इशू, जो उसके डिबेंचर्स है, the payment of the debentures एक लाख, एक लाख के जो उसके डिबेंचर होल्डर है उनको हम प्रीमियम पे nine percent debenture at par दे दिया जाएगा, ठीक है। यानी आप यहां से यहां तक बात देखेंगे तो कोई भी ऐसी बात नहीं बोली गई है कि उस कंपनी के मालिक को कुछ दिया जाए। तो ये यहां से यहां तक इतने ऊपर वाली पार्ट है वो इरेलीवेंट है मेरे लिए परचेज कंसिडरेशन निकालने। उसने बोला कि जो हम लिक्विडेशन का जो यानी एब्जॉर्प्शन का खर्चा होगा उसको ये करेंगे वो करेंगे, भाई उससे क्या लेना देना। तुम बोल रहे हो डिबेंचर को इतना पेमेंट करेंगे प्रीमियम डिस्काउंट, उससे क्या लेना देना। हमें तो इस क्वेश्चन में ढूंढना है कि भैया तू मालिक को कितने रुपए दे रहा है, उसको टोटल कर लेंगे, परचेज कंसिडरेशन हो जाएगा। अब आगे बात आई एंड द पेमेंट कहता है 16 पर शेयर इन कैश And allotted 14% preference share 10 rupees each, 6 equity share of 10 rupees each, fully paid every 4 share in Rajnigandha Limited, the nature of purchase. यहाँ पे मैंने बताया था एक नेचर ऑफ परचेज होता है, नेचर ऑफ मर्जर होता है, हम बाद में मेथड्स में सीखेंगे। तो अब पेमेंट की अगर बात करें, कहता है कि हम 16 रुपए पर शेयर पेड करेंगे। उसके लिए आपको क्या जानना होगा सर, इस कंपनी के अंदर पहले शेयर्स कितने हैं। तो कंपनी के अंदर शेयर्स कितने हैं, एक बार मैं इसको फिर से साफ कर दूं और आपको समझ में आ जाए। बताइए कंपनी में कितने शेयर्स है। कहता है consideration take over the liability, the payment absorption cost not exceeding payment of debenture holder. और यहाँ पे, यहाँ पे देखोगे ये लाइन, तो purchase consideration, purchase consideration sir, purchase consideration में देखा जाए तो number one, number one sir, number one क्या है? नंबर वन है कि आप उसको कैश में भी देने के लिए तैयार हो। सर कहां लिखा है ऐसी बात कैश? कहता है the payment 16 पर शेयर इन कैश। जितने भी भाई तेरे कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं, पहले तो मुझे पता करना पड़ेगा मैं तुझे खरीद रहा हूं, मान लेते हैं कि इसकी कंपनी का जो भी शेयर्स निकले, अभी मैं एग्जांपल अगर 100 शेयर है तो हर शेयर के बदले तुझे नगद भी पैसा दूंगा। पहली बात इसको देने की बात हो रही है। And allotment 14% preference share 10 rupees each, और हर शेयर के देखना क्या कहता है, एंड कहता है कि द पेमेंट, इसके अलावा कहता है एंड द पेमेंट 16 रुपए पर share and allotment 1 preference share of 10 rupees each and 6 equity share 10 rupees each, और 6 इक्विटी शेयर भी दिए जाएंगे आपको। 6 equity share 10 rupees each fully paid for every 4 share in Rajnigandha limited. यहां पे एक चीज मुझे क्वेश्चंस में मिसिंग है शायद, ए, आ, नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं इसके ना, मैं लिख देता हूं नंबर ऑफ शेयर्स, एक मिनट रुकिए, नंबर ऑफ शेयर्स मिसिंग हो गया है। 2 लाख है नंबर ऑफ शेयर्स, मैं बता देता हूं कितने हैं साहब, 2 लाख। इससे आप समझ जाइएगा भाई। सबसे पहले तेरे को क्या मिलेगा, तेरे को क्या देना है और क्या लेना है ये देख लीजिए। ठीक है सर, तुझे कैश दिया जाएगा भाई, 2 लाख शेयर है, क्वेश्चन में मिसिंग है, मैंने बाहर लिख दिया कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने हमारे 2 लाख है। ठीक है, ये आप मान लीजिए क्वेश्चंस के अंदर गिवन है, मिसिंग हो गया थोड़ा सा नेचर ऑफ परचेज के आगे। तो 2 लाख शेयर है और हर शेयर के बदले मैंने वचन दिया है कि कितना दूंगा, तो इसका मतलब सर अब दो लाख का है या दो लाख रुपए का है, एक ये भी कंसिडरेशन लेना है, दो लाख नंबर ही है, तो कितने देने पड़ेंगे? पहले एक तो ये, और प्रेफरेंस शेयर की बात करते हैं, कहता है कि and allotment one preference share ten rupees each, हम आपको एक प्रेफरेंस शेयर भी देंगे टेन रुपीज ईच का। तो सर दो लाख प्रेफरेंस शेयर मिल जाएंगे, ये प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने percent, fourteen, fourteen percent preference share मिल जाएगा दो लाख, और एक कितने का मिलेगा, दस लाख का, दैट इज आपका बीस लाख रुपए का। एक तो ये दूंगा, ध्यान देना। यानी ये बातचीत किससे चल रही है, इक्विटी शेयर से। बोल रहा है कि भाई इक्विटी शेयर वाले तो दो लाख है, क्योंकि यहाँ का शेयर होल्डर यही है हमारा। बोला तेरे को एक काम करते हैं, सोलह रुपए पर शेयर दे देते हैं और एक प्रेफरेंस शेयर दे देते हैं तुझे। बोला और, बोला और ऐसा करते हैं तेरे इक्विटी शेयर को हम ऐसा करते हैं, तेरे पास हर चार शेयर के बदले हम अपनी कंपनी के छह शेयर दे देते हैं। तो भैया हर चार शेयर के बदले, यानी इक्विटी शेयर की बात आई तो इसके पास इक्विटी शेयर कितने हैं, दो लाख। अगर मैं इसको डिवाइड चार से कर दूं तो कहता है कि हर चार शेयर के बदले आपको कितने दे दूंगा मैं, छह। जैसे मैं सपोज करो आपके पास दस रुपए है या दस यूनिट शेयर्स है, मैंने कहा हर दो के बदले एक नया शेयर दे दूंगा, तो आप कितने शेयर मिलेंगे, तो हर दो के बदले कितना दूंगा, एक। तो आप डिवाइड दो से कर दोगे और इंटू एक से कर दोगे तो आपको पता चल गया कि आपको कितने मिलेंगे, पांच। और वैसे भी मैंने बोला हर दो के बदले मैं एक दूंगा, तो आप जनरल कैलकुलेशन कर लो क्या बनता है हमारा, पांच शेयर ही बनता है। इसका मतलब जितने के बदले दिया जाएगा वो डिवाइड हो जाएगा और इंटू में जितना मिलेगा, ये आप फॉर्मूला, ये जनरल चीजें हैं हमारी, ठीक है ना। अब एक शेयर कितने का देने वाले हम आपको, दस रुपए का, दैट इज अगर हम कैलकुलेशन करें कितने आ गए, तीस लाख हो गया। अगर टोटलिंग करें हम तो बयासी लाख रुपए आपको दिए जाएंगे, दैट इज आपका माना जाएगा purchase consideration as per net payment method 82 lakh. ये सही बताया तीस लाख आपने, ये सही बताया आपने। एक मिनट, ये देखिए प्रेफरेंस शेयर कहता है, कहता है कि and allotment one preference share each and छह इक्विटी शेयर। ध्यान दीजिएगा यहां थोड़ा सा एक लाइन आपको रह गया हमसे पढ़ना, ध्यान दीजिए। कहता है अलॉटमेंट करेंगे हम प्रेफरेंस शेयर और छह इक्विटी शेयर देंगे, फुल्ली पेड वाला देंगे और हर चार शेयर के बदले, तो ये भी चार से डिवाइड हो जाएगा सर, हर चार शेयर के बदले, तो ये आ जाएगा हमारा पांच लाख और ये आ जाएगा कितने आ जाएंगे? एक, एक मिनट, सिक्सटी सड़सठ लाख। ये आ गया। दोबारा देख लीजिए क्या कहता है लाइन, आप पढ़ेंगे तो रनिंग में पढ़ना होगा कि भैया तुझे एक तो हम सोलह रुपए पर शेयर दे रहे हैं एंड अलॉटमेंट दे देंगे तेरे को प्रेफरेंस शेयर एंड छह इक्विटी शेयर फुल्ली पेड वाले फॉर एवरी फोर शेयर, यानी हर चार शेयर के बदले तेरे को एक प्रेफरेंस शेयर मिल जाएगा और हर चार शेयर के बदले तेरे को छह इक्विटी शेयर दे देंगे और दस रुपए एक वाला रहेगा तो दस से मल्टीप्लाई करके ये हमारा आ गया इस सामने। अब बच्चे कह रहे हैं सर डिबेंचर भी तो है। अब देखिए एक बार और पढ़ लें क्योंकि मैं जानता हूं कि इसमें समस्या आए, आएगी। अब डिबेंचर को पढ़ें, कहता है कि भाई purchase consideration take up payment of absorption, कहता है एब्जॉर्प्शन का खर्चा होगा। आप बताइए एब्जॉर्प्शन का खर्चा हो गया सत्रह हजार, क्या ये सत्रह हजार हमने बोला कि जो इसको दिया जाएगा वही परचेज कंसिडरेशन का पार्ट माना जाएगा। आप बोल रहे हो सर एब्जॉर्प्शन का खर्चा हो जाएगा तो क्या इसको दिया जाएगा ये? नहीं, तो ये तो परचेज कंसिडरेशन का पार्ट ही नहीं है। ठीक है, आगे कहता है, आगे क्या कहता है, द पेमेंट ऑफ डिबेंचर्स एक लाख, एक लाख रुपए का इस कंपनी के ऊपर डिबेंचर था, इसको हमने क्या करा कि दस परसेंट प्रीमियम पे पे करने का प्रॉमिस कर लिया, यानी हमने इसको बोला भाई दस हजार और दे देंगे डिबेंचर होल्डर, तेरे को एक लाख दस हजार दे देंगे। और मैंने इसको पेमेंट क्या करा, अपनी कंपनी के नौ परसेंट वाले डिबेंचर दे दिए। मैंने बोला भाई तेरे को दस परसेंट वाले डिबेंचर, तेरे को एक लाख दस हजार का ऐसा करते हैं, तेरे को अपनी कंपनी के नौ परसेंट वाले एक लाख दस हजार रुपए का डिबेंचर दे देते हैं। तो ये पेमेंट किसको करने की बात कर रहा है, शेयर होल्डर को होने की बात कर रहा है, जो उस कंपनी में पहले से डिबेंचर थे उसको करने की बात कर रहा है, जो पहले से डिबेंचर था उसको पेमेंट करने की बात की जा रही है। इसका मतलब सर ये तो हमारा पीसी का पार्ट ही नहीं है। पीसी का पार्ट का मतलब समझिए क्या होता है, जो उसके शेयर होल्डर को दिया जाएगा वही पीसी का पार्ट है। बाकी क्वेश्चन में इधर उधर की पेमेंट की बात करें तो वो परचेज कंसिडरेशन का पार्ट ही नहीं है। अभी और भी क्वेश्चन करेंगे इसका। दस रुपए ईच है तो मैंने दस से मल्टीप्लाई किया ना, ये रहा दस रुपए ईच है, दस से मल्टीप्लाई किया मैंने इक्विटी शेयर कैपिटल को। फॉर्मेट यही कैलकुलेशन है जनरल। इस सवाल में भी परचेज कंसिडरेशन निकालना है, लेकिन हर एक सवाल के ऊपर एक बात लिखा हुआ था, पॉइंट लिखा हुआ था सर, क्या लिखा हुआ था सर? एक पॉइंट, पॉइंट ये लिखा हुआ था कि आपको नेट एसेट्स मेथड से निकालना है या नेट पेमेंट मेथड से। इस सवाल में कुछ भी नहीं कह रहा कि आपको नेट एसेट्स मेथड से निकालना है या नेट पेमेंट। हम इस सवाल को दोनों मेथड से कर लेंगे और एक बात ध्यान रखना, दोनों मेथड से आंसर हमेशा अलग आता है। ऐसा नहीं है कि नेट एसेट्स मेथड हो चाहे नेट पेमेंट मेथड हो तो दोनों से परचेज कंसिडरेशन ऑलवेज सेम आएगा। दोनों बातें अलग अलग हैं, दोनों से आंसर सेम आ भी सकता है और अलग भी आ सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सवाल पढ़ लेते हैं, जानकारी क्या देता है वो पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। सर इसके अंदर कुछ लाइबिलिटी और कुछ एसेट्स दे रखा है हमें। कहता है the company taken over Radha limited, और ये राधा लिमिटेड का the company take over by Radha limited. अच्छा, राधा लिमिटेड ने खरीद लिया है इस वृंदा लिमिटेड को, तो वृंदा लिमिटेड एक कंपनी है जिसको राधा लिमिटेड खरीदने जा रहा है। इसके बाद calculate the purchase consideration if agreement providing the following terms. अब हमें सवाल में देखना पड़ेगा कि अगर सारे एसेट्स की हमें मार्केट वैल्यू मिल जाए तो हम मार्केट वैल्यू से भी निकाल सकते हैं, यानी नेट एसेट्स मेथड से भी निकाल सकते हैं। और अगर सवाल में ये पता चल जाए कि सामने वाली कंपनी को बोला कि तेरे को ये दे देंगे, तो नेट पेमेंट मेथड से भी आ जाएगा। कहता है Radha limited take over the business Vrinda limited on the basis of balance sheet के हिसाब से। कहता है agree take over only the assets of, कहता है इसके सारे एसेट्स नहीं लेंगे, जो इसके अच्छे एसेट्स है वही लेंगे। कहता है Radha limited agree take over only the assets of Vrinda limited. कौन कौन से assets? Over only the assets of, इसके सारे एसेट्स लिए जाएंगे। Radha limited take over the business of Vrinda limited took the value of except, मतलब गुडविल नहीं लेंगे, गुडविल को छोड़ देंगे। कहता है कि Radha limited took over the business of Vrinda limited book value, सबके बुक वैल्यू को लिया जाएगा, लिमिटेड के बुक वैल्यू को, एक्सेप्ट गुडविल का बुक वैल्यू नहीं लेंगे हम, लैंड एंड बिल्डिंग का गुड बुक वैल्यू नहीं लेंगे, प्लांट एंड मशीनरी का बुक वैल्यू नहीं लेंगे। आगे कह देता है plant and machinery which are value ten percent and forty percent and fifty percent more than the book value. हर किसी को हम बुक वैल्यू पे ले लेंगे, लेकिन जो ये एसेट्स दिख रहा है ना, ये तीन एसेट्स, इसको बुक वैल्यू पे नहीं लिया जाएगा, मार्केट वैल्यू पे हम लेंगे। कहने का मतलब है भैया गुडविल जो है which are value ten percent, goodwill को हम दस परसेंट की वैल्यू पे उठाएंगे और उसका जो लैंड एंड बिल्डिंग है चालीस परसेंट की वैल्यू पे उठाएंगे, और सॉरी फिफ्टीन परसेंट मोर देन, ज्यादा दस परसेंट से ज्यादा पे उठाएंगे और चालीस परसेंट से ज्यादा पे पंद्रह परसेंट। यानी इस लाइन का कहने का मतलब क्या है सर? इस लाइन का कहने का मतलब है कि जो हम इस कंपनी के सारे एसेट्स लेने के वचन दे रहे हैं आपको, तो सारे एसेट्स नहीं लेंगे। एक तो हम आपकी कंपनी का गुडविल नहीं लेंगे, एक आपके कंपनी का लैंड एंड बिल्डिंग नहीं लेने वाले, एक आपका प्लांट एंड मशीनरी नहीं लेंगे। और ये सारे एसेट्स नहीं लेने का मतलब बुक वैल्यू पे नहीं लेंगे, मतलब जितना साहब इसके अंदर दिख रहा है उसी वैल्यू पे नहीं लेंगे, इसका हम वैल्यूएशन करके लेंगे और बाकी जितने भी एसेट्स है स्टॉक डेटर उसे हम इसी वैल्यू पे ले लेंगे। आगे कहता है उसका वैल्यूएशन 10%, 40%, 15% more than the book value of respectively. मतलब सर जो भी वैल्यू दे रखा है इससे ज्यादा वाले वैल्यू को हम इसको कंसीडर करके लेंगे। समझ में आ रही है बात आपको? तो यानी यहाँ एसेट्स लेने की बात हुई तो कुछ एसेट्स को बुक वैल्यू पे लिया जा रहा है, कुछ एसेट्स को मार्केट वैल्यू, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हमें नेट एसेट्स मेथड का भी बन सकता है हिसाब किताब। आगे Radha limited take over the assets of Vrinda limited 10% less than the book value except the, सबको 10% book value, land and building, land and building तो ऊपर भी था, and liability of balance sheet figure. कहता है राधा लिमिटेड ने टेक ओवर किया assets of Vrinda limited 10% less than the book value. कहता है 10% लेस देन लेंगे हम, जो बाकी का बच गया बुक वैल्यू उसका 10% कम करके लेंगे, except land and building. Except land and building क्यों कहा गया? क्योंकि लैंड एंड बिल्डिंग ऊपर ही आ गया एंड हमारा लैंड एंड बिल्डिंग आ गया था ना इस वाले पार्ट में, हाँ, और लाइबिलिटी बैलेंस शीट में, और जो लाइबिलिटी दे रखा है उसके ऊपर, इसको छोड़कर बाकी सभी को हम ले लेंगे। बाकी लाइबिलिटी लिखना नहीं चाहिए था यहाँ पे, चलिए कोई बात नहीं। अगला पांचवा पॉइंट, यानी अभी तक देखोगे ना तो ये सिर्फ आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश कर रहे हैं। amalgamation का एक पार्ट है कि जितना आप इसको समझोगे फिर करोगे तो आंसर बड़ा छोटा सा निकलता है। क्वेश्चन कितना ही बड़े बला लॉन्ग हो चाहे ज्यादा बड़ा हो तो उसमें आपको आंसर बहुत छोटा निकल के आएगा। कहता है Radha limited agree to take over the business of Vrinda limited, okay, agreed value, एक मिनट एक मिनट फिर से मिटा देते हैं। कहता है द फॉलोइंग कंडीशन, कहता है question number 1, question number 2, question number 3, question number 4, 5, ये हर एक क्वेश्चन अपने आप में अलग है। पहले क्वेश्चन में क्या कहा गया, हम उसके बैलेंस शीट के बेसिस पे एसेट्स ले लेंगे, पहले केस के हिसाब से पीसी निकालिए। दूसरे केस में कहा गया, तीसरे केस में कहा गया, चौथे केस में कहा गया, पांचवें केस में क्या कह रहा है, मैं एक एक केस करके कर देता हूं यहां, फिर आपको समझ में आ जाएगा। पहले केस में कहा गया उसके एसेट्स लेंगे, केस नंबर 1। पहले केस में कहा गया एसेट्स लेंगे, मैं पहले थोड़ा सा मैंने देखा नहीं, ध्यान नहीं दिया, तो इसकी बात क्या है, कहता है एसेट्स लेंगे, एसेट्स लेंगे तो मार्केट वैल्यू, मार्केट वैल्यू या फिर टोटल, बोलता है जो एसेट्स है उसी वैल्यू पे ले लेंगे, एसेट्स का वैल्यू।
चलिए सर एसेट्स वैल्यू क्या क्या दे रखा है? गुडविल, गुडविल कितने का है? नंबर दो लैंड एंड अमाउंट बताते जाइएगा बस। तीन कितने? फर्नीचर, स्टॉक, स्टॉक के बाद डेटर, डेटर कितने का? डेटर के बाद बीआर, बीआर के बाद कैश कितने? तीन लाख दस हजार। बैंक के बाद प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को नहीं लिया जाएगा। Discount on issue of debenture को लेंगे क्या? नहीं लेंगे। नेट एसेट्स में बताया था कि इसको नहीं लिया जाएगा। अब माइनस टोटल कर लेते हैं इसको, और इसमें से लेस क्या कर देंगे? लाइबिलिटी। लाइबिलिटी में शेयर होल्डर फंड को छोड़ दीजिए सर, इसको नहीं, इसको नहीं, इसको नहीं, और ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये तीन चीजें आ जाएंगी। यानी सर डिबेंचर पांच लाख, डिबेंचर के बाद क्रेडिटर 195। कैलकुलेशन करते रहिएगा आप। बिल्स पेबल साठ हजार, टोटल कर देते हैं इसको। इसका टोटल क्या आएगा? इसका दो लाख उनतीस लाख पचास हजार, सर इक्कीस लाख पिचानवे हजार। Case number one done. Case number two थोड़ा सा अलग है।
Sir can you please share me the link, I am not able to find it. आप कौन से लिंक की बात कर रहे हैं? 21 लाख, समझ में आया पहला केस? दोनों मेथड में डिफरेंस क्या है? इस वाले मेथड में हमें कितना परचेज कंसिडरेशन देना है और निकालना पड़ता है, उस वाले मेथड में पहले से गिवन होता है कितना पैसा देना है। अभी देखो इसके अंदर आ जाएगा, मे भी कौन सा लगने वाला है इसमें, ये, ये वाला केस आपका, ये अभी देखिए इसी के अंदर आ जाएगा। केस नंबर 2 कौन बच्चा करके दिखाएगा? केस नंबर 2 में क्या कहता है देखो, Radha limited agree take over only the assets of, बोलता है हम सिर्फ इसका एसेट्स लेंगे, बाकी कुछ लाइबिलिटी वाइबिलिटी लेने के जिम्मेदार नहीं है। एसेट्स में भी अगर ध्यान दो तो ये जो दो एसेट्स है ये एसेट्स का पार्ट ही नहीं है। तो हमने जो इसका टोटल किया है दैट इज, आप देखोगे इस सवाल को तो यानी इसके अंदर पीसी, अगर इसी सवाल को करें सेकंड केस में सब कुछ सेम सेम, इसका पीसी आ जाएगा 29 लाख। लीजिए जी आ गया सेकंड केस कंप्लीट। समझ में आ रहा है सेकंड केस? थर्ड केस देखें, थर्ड केस कहता है Radha limited take over the business of Vrinda limited at book value. Radha limited take over Vrinda limited के बुक वैल्यू पे करेगा, एक्सेप्ट इन चीजों को मार्केट वैल्यू पे लेगा। इसका मतलब सर केस नंबर 3, अभी सिर्फ हम पीसी निकालना सीख रहे हैं, सिंपल सिंपल। आप शिफ्ट हो जाओ दूसरी जगह।
ठीक है, कुछ केसेस है, केस नंबर थ्री करने जा रहे हैं। कहता है सारे एसेट्स ले लेंगे कुछ एसेट्स को छोड़कर, जिसमें से कहा गया गुडविल, जिसमें से कहा गया प्लांट एंड मशीनरी, जिसमें से कहा गया लैंड एंड बिल्डिंग, इनको हम अपने हिसाब से वैल्यूएशन लगाएंगे जो सवाल में कह रहा है, बाकी को बुक वैल्यू पे। गुडविल दो लाख है, कहता है दस परसेंट ऊपर पे ले लो, तो दो लाख रुपए का अगर हम प्लस कर दें इसके अंदर, दो लाख का अगर हम इसमें प्लस कर दें टेन परसेंट ऊपर, दैट इज दो लाख, समझ रहे हो। आगे कहता है इसके अंदर कि भैया लैंड एंड बिल्डिंग पंद्रह लाख है, तो लैंड एंड बिल्डिंग देखा जाए तो हमारा कौन सा दूसरा पॉइंट था, उसको चालीस परसेंट ऊपर ले लेना है, तो पंद्रह लाख रुपए था, इसमें प्लस कर देंगे इसका चालीस परसेंट, दैट इज इक्कीस लाख। और लैंड एंड बिल्डिंग के बारे में क्या कहता है, ये लैंड एंड बिल्डिंग था ना, प्लांट एंड मशीनरी तीन लाख है, तो मैं थोड़ा इसे शिफ्ट कर देता हूँ, ऊपर नीचे हो गया ये, ये यहाँ जाएगा, प्लांट एंड मशीनरी नीचे आ जाएगा। हाँ जी, क्या हो गया आपको? प्लांट एंड मशीनरी देखा जाए तो कितना था, तीन लाख इंटू प्लस कितने परसेंट होगा, पंद्रह परसेंट। पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा इसका, तीन लाख। सभी कैलकुलेट करेंगे ऑफलाइन वाले, मैं जिससे पूछूंगा उसको जवाब देना होगा। इसके बाद प्लांट एंड मशीनरी के बाद फर्नीचर पचास हजार, सर उसके वैल्यू में कोई चेंजेस नहीं बोला गया। फर्नीचर के बाद स्टॉक चार और डेटर एक साठ, स्टॉक चार लाख और डेटर एक लाख साठ हजार। इसके बाद बताते जाइए बी आर, बी आर तीस हजार, कैश तीन लाख दस हजार। इसके बाद बाकी के फिक्टिशियस एसेट्स है जिसको लेना नहीं है, इसमें से लेस कर देंगे हम, लेस कर देंगे डिबेंचर, दैट इज कितने का था? पांच एक पिचानवे साठ, पांच लाख। और क्या माइनस कर दें? क्रेडिटर सर, क्रेडिटर एक पिचानवे और बिल्स पेबल साठ और बिल्स पेबल। चलिए सर टोटल बताएं, इकट्ठा ही बता दें सर। अट्ठाईस लाख मैंने केस इसी में बना दिया है, केस थ्री डन। अब सवाल देख लीजिए, ये था केस थ्री का आंसर डन हो गया। केस नंबर फोर में क्या कहता है, इसी अब ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, मैंने लिख लिया है। Case number three, case number four, Radha limited took over the assets of Vrinda limited. कहता है कि राधा लिमिटेड सिर्फ उसके एसेट्स को लेने वाला है। Radha limited take over business नहीं कहा इसने, इसने कहा कि हम उसके एसेट्स को टेक ओवर करेंगे ten percent less than the book value except दस परसेंट बुक वैल्यू से कम के करेंगे, यानी लैंड और बिल्डिंग और लाइबिलिटी को, लैंड एंड बिल्डिंग और लाइबिलिटी बैलेंस शीट में फिगर है, इसमें चेंजेस नहीं करेंगे, उसके अलावा जो भी डिजिट है उसमें दस परसेंट की कमी कर देंगे। समझ में आई बात? अब पढ़िए लाइन, कहता है Radha limited take over the assets of Vrinda limited ten percent less than the book value except दस परसेंट कम पे लेंगे, लेकिन इसको छोड़ दो भाई, इस पे दस परसेंट कम मत करना, एक एसेट्स लैंड एंड बिल्डिंग पे और एक लाइबिलिटी पे। तो हम अगर यहां पे देखें तो बट सीधी सी बात है, जो हमारा लैंड एंड बिल्डिंग ये गुडविल जो रहेगा वो दो लाख ही रहने वाला है। केस नंबर चार, लैंड एंड बिल्डिंग कितना रहने वाला है? पंद्रह लाख। नहीं, गुडविल भी कम होगा ना, दस परसेंट। सिर्फ लैंड एंड बिल्डिंग को छोड़ने को बोला गया और हर किसी को क्या बोला गया, दस परसेंट कम कर दो। तो ये हमारा दो लाख का था, तो ये दो लाख का यानी एक अस्सी हो जाएगा। बीस, तीन लाख का था, दस परसेंट कम करोगे तीस हजार तो दो सत्तर हो जाएगा। पचास हजार का था, दस परसेंट कम करोगे पैंतालीस हो जाएगा। चार लाख का था, दस परसेंट कम करोगे कितना आ जाएगा, तीन लाख साठ हजार आ जाएगा। डेटर एक साठ का था, सोलह हजार कम करोगे तो कितना आ जाएगा हमारा, एक लाख फोर्टी टू या फोर्टी सिक्स, फोर्टी फोर, तीस हजार रुपए का बी आर था, दस परसेंट कम करोगे तीन हजार रुपए तो सत्ताईस हजार आ जाएगा। कैश कम कर ही नहीं सकते भाई साहब, कैश में क्या कमी करोगे? ये चीज थोड़ा सा आपको लगाना है दिमाग में, भैया कैश कहाँ से कम कर देंगे हम वहां पे। हालांकि मेरे हिसाब से इस सवाल के अंदर लिख देना चाहिए था एक्सेप्ट कैश भी, अगर नहीं लिखा है सवाल दे रखा है तो सवाल गलत मानो, क्योंकि कैश की वैल्यू में कभी कमी नहीं आएगी, ठीक है ना। हम तो प्रैक्टिकल चीजें देख रहे हैं, इस पे कोई कमी नहीं रहेगा। चलिए सर टोटल कर लेते हैं, बताइए क्या आ रहा है। एक अस्सी, पंद्रह लाख, दो सत्तर, बाईस लाख, तीन पैंतालीस कैसे आया? कौन से तीन पैंतालीस? पंद्रह परसेंट ऐड करके आया वो, पंद्रह परसेंट ऐड करके आया। हाँ जी, नीचे लाइबिलिटी भी बोल दिया था लास्ट में उसने, माइनस करेंगे ना। कहता है लाइबिलिटी, बोला कि एसेट्स की वैल्यूएशन ही और लाइबिलिटी का मत करिएगा कोई भी वैल्यूएशन। केस नंबर चार, बाईस लाख बावन हजार, टोटल चेक कर लेना भाई एक बार, मेरे को लग नहीं रहा टोटल ठीक किया है जिसने भी किया है। सर पॉइंट चार का पंद्रह लाख पचास हजार, पंद्रह लाख पचास हजार क्या कह रहे हैं? वो तो पंद्रह लाख ही रहेगा बुक वैल्यू पे। सर दो लाख बीस हजार क्यों भाई? इसके अंदर कह रखा था दस परसेंट से बढ़ा दो, केस नंबर थ्री में, फोर में कह रहा था दस परसेंट घटा, इसका टोटल चेक कर लेना भाई, क्रॉस चेक कर लो, मेरे को गलत लग रहा है ये टोटल। यार बीस इक्यासी, भाई टोटल सही किया करो। किसने बताया था ये टोटल? आप खड़े हो जाओ। हाँ जी खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, इधर आके बैठो, खड़े होके इधर बैठो पहले, आपको परेशानी ज्यादा हो रही है मेरे ख्याल से। या यहाँ आके बैठो, आगे बैठो, आगे। इतना फुल कुमारी मत बनो, फटाफट आ जाओ जल्दी से। हाँ तो क्या है इतना इधर उधर, जल्दी आना एक रजिस्टर पेन लेके। बीस दस, ठीक है। चलिए सर, केस नंबर पांच, कैलकुलेटर निकाल लो। ठीक है सर, केस नंबर पांच, पांच में देखते हैं क्या कहता है। ये कहता है केस नंबर चार की बात करें तो आप ना सारे एसेट्स की वैल्यू दस परसेंट घटा दीजिए, लेकिन एक्सेप्ट मतलब इनको छोड़कर, किसको, एक लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू को मत घटाइएगा और एक लाइबिलिटी की भी वैल्यू को मत घटाने बढ़ाने की कोशिश करिए आप, उसको वही वैल्यू रखिए जो है, और बाकी सभी में दस परसेंट की क्या कर दीजिए, कमी कर दीजिए। और देखा जाए तो यहां पे भी मैंने क्या करा है, सिर्फ लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू को पंद्रह से पंद्रह ही रखा, बाकी सभी वैल्यू में आप देखेंगे कंसिस्टेंटली दस लाख दस परसेंट और बाकी। समझ में आई बात आपको? हाँ जी, केस नंबर पांच कहता है Radha limited agree take over the business of Vrinda limited, business कर रहे हैं, एग्रीड द वैल्यू ऑफ, कहता है एग्रीड ऑफ वैल्यू ऑफ पंद्रह लाख पचास हजार पेबल फॉर्म ऑफ दस हजार इक्विटी शेयर हंड्रेड रुपीज ईच और हंड्रेड रुपीज ईच और एक सौ पच्चीस रुपए का एक शेयर होगा बैलेंस एंड कैश। इसका मतलब क्या है, कौन सा मेथड लग रहा है? कह रहा है कि राधा लिमिटेड ने बोला कि भैया मैं तेरे एसेट्स कंपनी को ले लूंगा और मैं एग्री करता हूं कि तुझे कितना पेबल करूंगा, पंद्रह लाख पचास हजार ही दूंगा मैं तुझे। इस पंद्रह लाख पचास हजार को देने के फॉर्म में तेरे को दस हजार सौ रुपए और एक सौ पच्चीस वाला तो तेरे को दे दूंगा इक्विटी शेयर। समझ रहे हो बात? इस पंद्रह लाख यानी राधा लिमिटेड जो है उसने डिसाइड कर लिया कि भाई तेरे को देना ही ये पंद्रह लाख पचास हजार है। तो अब यहां पे एसेट्स और लाइबिलिटी का तो खेल ही खत्म हो गया। तो कौन सा मेथड हो गया? नेट पेमेंट मेथड हो गया। तो पंद्रह, अगर पीसी पूछो तो सर पीसी यही है। अब इसको थोड़ा सा डिटेल में देना है कि कितना इक्विटी और कितना कैश। तो कहता है भैया तेरे को दस हजार इक्विटी दे देंगे, एक सौ पच्चीस वाला और सौ वाला, और बैलेंस कैश दे देंगे। तो अगर अगर देखा जाए केस नंबर क्या था हमारा पांच, तो भाई मैं तुझे इक्विटी शेयर दे दूंगा, इसने कहा कितने, दस हजार। एक का सौ रुपए था लेकिन हमारा मार्केट वैल्यू एक सौ पच्चीस है, तो एक सौ पच्चीस के हिसाब से देखा जाए तो बारह लाख और टोटल मैंने तेरी वैल्यूएशन लगाया है पीसी में पंद्रह लाख, और बाकी जो पैसा बच रहा होगा वो तुझे मैं क्या दे दूंगा, तो आप बताइए कितना कैश जाएगा। खत्म केस नंबर पांच। देखिए ठीक है, शुभम ने बता दिया, गुनगुन ने भी बता दिया, कोई दिक्कत? अगले पॉइंट पे आए, लास्ट। चलिए सर लास्ट पॉइंट कहता है राधा लिमिटेड ने, इसको मैं और बड़ा करके दिखा देता हूं आपको, है ना, जैसे जैसे होता जा रहा है थोड़ा सा जूम करके दिखा दूं। पेमेंट वाले में तो बैलेंस शीट की जरूरत ही नहीं है ना। ये देखिए, जिसको नहीं दिख रहा होगा अब दिख जाएगा। ये इसका पार्ट है, वो आप वीडियो में से देख के वो नोट कर लेंगे, ठीक है। क्या कहता है, राधा लिमिटेड डिस्चार्ज टू, बोलता है डिस्चार्ज हम इस तीन चीजें से करेंगे। कहता है discharge twelve percent debenture at a premium. इसका जो डिबेंचर होल्डर है उसको दस परसेंट, जो ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर उसको पांच परसेंट डिबेंचर देंगे by issue of debenture Radha limited. बोल रहा है जो भाई तुम्हारी कंपनी के डिबेंचर होल्डर है उसको हम अपनी कंपनी के डिबेंचर दे देंगे प्रीमियम पे, बात खत्म। एक तो ये बात करी। अब कहता है हम इशू कर देंगे इलेवन परसेंट प्रेफरेंस शेयर सौ रुपए का एक, every eight share in Brinda limited. भाई बोलता है तुम्हारे कंपनी में जितने भी शेयर्स हैं ना, एवरी शेयर्स, जितने भी शेयर्स प्रेफरेंस शेयर है, हर एक आठ शेयर के बदले हम अपनी कंपनी का क्या कर देंगे, एक शेयर दे देंगे। Issue preference share hundred rupees each for every eight share, हर एक एट शेयर के बदले तुम्हें दे देंगे हम प्रेफरेंस शेयर। तो ये किसको देगा, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, यानी ये शेयर का पार्ट है हमारा। कहता है पे बीस रुपए पर इक्विटी शेयर इन कैश, और हम तुम्हें बीस रुपए हर शेयर के बदले, इक्विटी शेयर जितने भी नंबर होंगे ना, हर शेयर के बदले बीस रुपए दे देंगे। एंड इशू छह इक्विटी शेयर सौ रुपए each at a premium ten percent for five equity share in Vrinda limited. कहता है कि भैया तुम्हारे पांच इक्विटी शेयर हम रख ले गए, उसके बदले तुम्हें छह इक्विटी शेयर देंगे, और जो छह इक्विटी शेयर दिए जाएंगे वो दिया जाएगा दस परसेंट के प्रीमियम पे, दैट इज एक सौ दस रुपए का आपको एक शेयर दिया जाएगा। समझ में आई बात आपको? अब यहां पे जो पहला पॉइंट है, क्या ये पीसी का पार्ट है, मुझे जवाब दीजिए। पहला पॉइंट पीसी का पार्ट है क्योंकि ये किसको दिया जा रहा है, उसके डिबेंचर होल्डर को दिया जा रहा है। और डिबेंचर होल्डर आउटसाइडर लाइबिलिटी है। अब वहाँ के शेयर होल्डर को देने की बात करें तो सिर्फ दो ही बातें हैं, एक इशू प्रेफरेंस शेयर एवरी एट के बदले और एक क्या दिया जा रहा है हमें, इक्विटी शेयर, जो भी बोल रखा है यहाँ पे कि छह शेयर दे देंगे हर एक पाँच शेयर के बदले। अब यहाँ पे preference share every eight share in Vrinda, तो आ जाइए, थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा इसे, हम प्रेफरेंस शेयर का कैलकुलेशन देख लेते हैं। हमारे अगर देखा जाए तो प्रेफरेंस शेयर कितने हैं साहब, आठ लाख सौ रुपए, यानी आठ हजार तो हमारे प्रेफरेंस शेयर है, जो कि मैं लिख देता हूं यहाँ, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है हमारे, पीछे लिख लेते हैं। चलिए अगला method, last case, preference share capital कितने हैं, आठ हजार है, मैं लिख रहा हूं सिर्फ। और सर इक्विटी शेयर अगर सौ रुपए का एक है और बारह लाख है तो कितने का हो गया, जो इक्विटी शेयर कैपिटल था वो बारह हजार था। कहानी यही है। कहा गया भाई तुम्हारे हर एक आठ के बदले, कहता है प्रेफरेंस शेयर होल्डर, ध्यान से देखिए, कहा गया प्रेफरेंस शेयर होल्डर तुम्हारे हर एक आठ शेयर के बदले हम तुम्हें एक शेयर देंगे सौ रुपए वाला। ठीक है भाई, आठ शेयर के बदले दोगे तो डिवाइड एट हो जाएगा और इंटू में सौ हो जाएगा, तो कितने का मिल गया, आठ सौ इंटू सौ, आठ सौ नहीं हजार इंटू सौ कितने होते हैं, एक लाख या दस लाख, एक लाख। दूसरा कहा, कहा गया कि भाई हम बीस रुपए हर इक्विटी शेयर के बदले दे देंगे। अच्छा कैश, तो बताइए कैश कितना जाएगा, बारह हजार इक्विटी शेयर थे और हर एक के बदला बीस, तो बारह हजार इंटू बीस, एक तो ये दे देंगे हम आप। और इक्विटी शेयर पे क्या कहानी कह रहा है, कह रहा है भाई इक्विटी शेयर तुम्हें छह देंगे और छह की कीमत होगी दस परसेंट प्रीमियम पे, यानी एक सौ दस रुपए, और पाँच शेयर के बदले, मतलब सर पाँच शेयर के बदले डिवाइडेड बाय पाँच इंटू में हम कितने देंगे, छह, और जो प्राइस होगा एक सौ दस, प्रीमियम पे होगा ना। तो इसको सॉल्व करें तो क्या आता है, बारह हजार डिवाइड पाँच इंटू में छह इंटू एक सौ दस, पंद्रह लाख चौरासी हजार। अब ये आ गया हमारा पीसी।
उन्नीस लाख। तो इस सवाल में दोनों चीजें था, समझ में आया, पांचों केस। तो आपको अब देखो इस सवाल में क्या क्वेश्चन ने कहा कि इस मेथड से करो? नहीं कहा। वो आपकी समझदारी है कि जानकारी क्या दे रहा है। अगर उसको पेमेंट के बारे में बता रहा है डायरेक्टली तो समझ जाएंगे भैया ये नेट पेमेंट मेथड है। और अगर एसेट्स बोल रहा है इतने का लूंगा, मार्केट वैल्यू बुक वैल्यू, तो ये हिंट दे रहा है कि भैया नेट एसेट्स मेथड है। तो आपको ये डिसाइड करना होगा कि भैया मेथड कौन सा लगेगा। समझ में आई बात आपको? कोई दिक्कत इसमें? क्लियर है यहां तक? चलिए सर, मेथड ना बड़े सारे आ जाते हैं और मैंने ऑब्जर्व किया है कि ये ना क्वेश्चन जो है मेथड बोल बोल के ज्यादा डराते हैं बच्चों को, इंस्टेड ऑफ मेरे हिसाब से किताब वालों को सिखा देना चाहिए कि भैया ये चीज इतनी होती है, बड़ी सीधी सी बात है। उन्होंने मेथड निकाल दिया, स्वैपिंग मेथड, मतलब स्वैपिंग तरीके से किया जाएगा या इंट्रिंसिक मेथड, अलग-अलग चीजें। अब देखिएगा इसके अंदर आप इंट्रिंसिक के ऊपर बिल्कुल फोकस ना करें, इसका निकलता कैसे है, परचेज कंसिडरेशन, वो बस सिंपल सी बात देखनी है। यहां पे एक तरीका और होता है, हम बोलते हैं कि भाई कहता है यहां पे प्रतीक्षा लिमिटेड, एक कंपनी है प्रतीक्षा लिमिटेड और एक है निधि लिमिटेड। प्रतीक्षा लिमिटेड ने एग्री करा टेक ओवर निधि लिमिटेड, इसका मतलब प्रतीक्षा लिमिटेड निधि लिमिटेड को खरीद रही है, तो ये सेलर कंपनी है, बिकने वाला, और ये कौन है? बायर। ये सेलर कंपनी और ये बायर। अब इसके अंदर देखा जाए, इसके अंदर देखा जाए तो भैया बायर कंपनी इसको कुछ पेमेंट करेगा। बायर कंपनी ने बोला भाई तेरे को जितने तेरी कंपनी में शेयर है ना उतने मैं तुझे शेयर पेमेंट कर दूंगा, बात खत्म, लेकिन मैं अपनी कंपनी के तुझे शेयर्स दे दूंगा। कहता है मैं तुझे अपनी कंपनी के क्या करूंगा, शेयर्स दे दूंगा। बहुत सिंपल सी बात है। हुआ ऐसा तो हमें क्या करना पड़ेगा, शेयर्स देने के लिए हमें इस कंपनी का शेयर्स का वैल्यू निकालना पड़ेगा और इस कंपनी का भी शेयर्स का वैल्यू, दोनों कंपनी का हमें शेयर्स का वैल्यू निकाल लेना चाहिए पहले। कैसे निकालेंगे दोनों कंपनी का शेयर्स का वैल्यू, देखिए एक कंपनी दूसरी कंपनी का एक ही बार में निपट, निकल, निपट जाएगा। एक पहली कंपनी कौन सी है? बायर कंपनी का नाम पी लिमिटेड और ये एन लिमिटेड। परचेज कंसिडरेशन, यहाँ पे एसेट्स लिख देते हैं, वही सारे एसेट्स के मार्केट वैल्यू और उसमें से लेस कर देंगे लाइबिलिटी, कहीं ना कहीं नेट एसेट्स के जैसा ही बनेगा ये। तो सर सारे एसेट्स अगर लिख दें हम तो एसेट्स में क्या है, फिक्स एसेट्स, नीचे कुछ वैल्यूएशन दिया नहीं है, कहता है बुक वैल्यू के बेसिस पे निकालो, तो F A fix assets sir साढ़े तीन लाख और नीचे का डेढ़ लाख, तो इसका साढ़े तीन लाख और दूसरे का डेढ़ लाख। इसके बाद इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट में दो लाख पचास हजार और इसमें है ही नहीं तो छोड़ दो। इसके बाद करंट एसेट्स, करंट एसेट्स देखा जाए तो तीन लाख और इसमें देखा जाए तो एक लाख। लो जी ये टोटल एसेट्स आ गया। लाइबिलिटी में कहानी वही है, ये जो दे रखा है इसको नहीं लेना, इसको नहीं लेना, इसको नहीं लेना, इसको नहीं लेना, बाकी इन दोनों को ले लेंगे। सेम यहाँ पे इसको नहीं लेना, इसको नहीं लेना और ये दोनों ले लेंगे हम। तो पहले डिबेंचर ले लेते हैं। सर डिबेंचर जो है वो एक लाख पिछहत्तर हजार, इस कंपनी के अंदर डिबेंचर है ही नहीं। अब बात कर लेते हैं क्रेडिटर, क्रेडिटर की बात करते हैं तो इस कंपनी में क्रेडिटर है कितने, पचास हजार। यहां करंट लाइबिलिटी दे रखा है, करंट लाइबिलिटी एक लाख पच्चीस हजार, क्रेडिटर थोड़ा ऊपर जाएगा।
ये वाला तो हो गया डिबेंचर, और ये इसमें आते हैं बिल्स पेबल, थोड़ा ऊपर नीचे कर दिया कोई बात नहीं, बीस हजार, और कुछ तो है नहीं। अब आप इसका ना वैल्यू निकालिए, कैसे वैल्यू निकालेंगे, साढ़े तीन लाख और ढाई लाख, चार दो छह और तीन, और ये आ जाएगा ढाई लाख। आपको क्या करना है, नौ लाख में से इनको माइनस कर देना, मैंने लिखा है लेस कर देना है, तो कितने बचे, छह लाख, और इसका वैल्यू बचा ढाई में से आप सत्तर माइनस करोगे तो एक अस्सी। अब मुद्दे की बात है कि हमें निकालना होगा इस कंपनी का value of share, value of shares. Sir value of shares कैसे निकलेगा, उस कंपनी की टोटल वैल्यू क्या है। इस वैल्यू को पता है हम क्या बोलते हैं, इस कंपनी का नेटवर्थ के नाम से भी जाना जाता है। ये इस कंपनी का एक्चुअल वैल्यूएशन भी जाना जाता है। पीसी में यही तो था कि इस कंपनी, पीसी का मतलब क्या था कि सामने वाली कंपनी को कितना पैसा देना है, यानी उसकी वैल्यू क्या है, तो यही रहता था। अब हमें एक शेयर की वैल्यू निकालना है तो बहुत सिंपल सी बात है, जो हमें दे रखा है हम इसको डिवाइड कर देंगे इसके नंबर ऑफ शेयर से। तो इसके नंबर ऑफ शेयर्स देखो तो बीस हजार है, और इसको डिवाइड कर देंगे इसके नंबर ऑफ शेयर से, तो इसके नंबर ऑफ शेयर्स देखो तो नौ हजार है। तो अगर हम पर शेयर वैल्यू निकालें तो ये कितने आगे, तीस, और यानी कहने का मतलब है सर जो कंपनी खरीद रहा है उसके शेयर्स की वैल्यू कितनी है, जो बायर कंपनी है उसके शेयर्स की वैल्यू कितनी है तीस, और सेलर कंपनी की कितनी है वैल्यू। उसने बोला बड़ी सिंपल सी बात है भैया, तुम्हारे, तुम्हें मैं क्या कर रहा हूं, अपनी कंपनी के शेयर्स दे दे। तो भाई कितने शेयर्स मिलेंगे वो तो डिसाइड करना पड़ेगा, कितने वैल्यू का शेयर्स मिलेगा तो वो डिसाइड करना पड़ेगा। तो वेरी सिंपल, यहां देखा जाए तो बायर कंपनी का शेयर का प्राइस पर शेयर का प्राइस है तीस रुपए और सेलर कंपनी का बीस रुपए। नंबर की बात करें तो यहां पे इनका नंबर था बीस हजार और नौ हजार। आपको याद होगा जब ऐसा एक क्वेश्चन करा था लास्ट क्लास में कि तेरी कंपनी का एक शेयर का वैल्यू पाँच सौ चालीस और चार सौ चालीस, तो मैंने कहा था भाई तेरी कंपनी का शेयर्स का प्राइस ले लेते हैं, आपको याद दिलाते हैं तो फिर ज्यादा बेटर रहेगा। शायद कहाँ करा था, अरे इससे पहले करा था, मैं कौन सारे क्वेश्चन कहाँ गए।
ये कर रहे थे, है ना? इसमें क्या कर रहे थे हम, जैसे कि 100, 200, बहुत सारे एग्जाम्पल लिए, तो भाई योर यानी तुम्हारी कंपनी का शेयर डिवाइडेड बाय मेरी कंपनी का शेयर्स का प्राइस इनटू में नंबर ऑफ शेयर्स। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, मैं वही करूँगा जो पहले सिखाया था। तो पीसी कितना आएगा, परचेज कंसिडरेशन, मैं बोलूँगा तुम्हारी कंपनी का शेयर्स का वैल्यू बीस रुपए और मेरी कंपनी का, ये तो हो गया शेयर्स की बराबरी। और तुम्हें कितने शेयर दूँगा मैं, नब्बे कर दिया मैंने गलती से, नौ हजार है, तुम्हें कितने दूँगा मैं, अब निकाल लीजिए। कई बार पॉइंट में आ जाएगा तो पॉइंट को इग्नोर कर देंगे। कितने आ जाएँगे, तो भाई साहब ये छह हजार क्या आए, छह हजार, छह हजार, पांच हजार नौ सौ निन्यानवे मतलब छह हजार। यानी भाई साहब हम तुम्हें छह हजार शेयर दे देंगे। तुम्हारे नौ हजार थे लेकिन तुम्हारे नौ हजार शेयर की वैल्यू पता है कितनी बन रही है, छह हजार नंबर। तो मैं तुम्हें शेयर इशू करूँगा, और किस कंपनी का शेयर इशू करूँगा, इशू ऑफ पी लिमिटेड के, यानी छह हजार शेयर और तीस वाले, दैट इज आपको एक अस्सी मिल गया। यानी परचेज कंसिडरेशन तो साहब यही रहेगा इसका, लेकिन इसमें निकालना क्या होता है कि इसको नंबर ऑफ शेयर्स कितने देने हैं ये पता करना मेन बात है, ताकि हम नई बैलेंस शीट बनाएँ तो उसमें काम कर पाएँ। तो यहाँ पे क्या हुआ भैया, उसको एक लाख अस्सी हजार तो मिलेगा लेकिन छह हजार शेयर मिलेंगे तीस रुपए के हिसाब से। आप इस सवाल के लिए अगर फॉर्मूला अगर बनाना चाहते हैं एक थोड़ा सा याद रखने के लिए, रिमेंबर रखने के लिए, तो कर सकते हैं। Seller company, company per share divided by buyer company per share और इनटू में क्या कर दें, नंबर ऑफ शेयर्स किसका, ऑफ सेलर का। ठीक है, ये लगाइए फॉर्मूला और आ जाएगा, ये फॉर्मूला लगाइए और आ जाएगा। जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए ये चैप्टर थोड़ा सा उनको समझ में आए ना आए ये नहीं कह सकता, लेकिन हाँ देखिएगा तो डेफिनेटली समझ में आएगा। सर थोड़ा ब्लर हो रहा है तो ब्लर का रीज़न ये है, मेरे पास क्लियर बिल्कुल दिख रहा है, आप एक बार सेटिंग में जाके क्वालिटी एनहांस कर सकते हैं।
बच्चे कह रहे हैं सर इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन amalgamation करना जरूरी है क्या? बहुत जरूरी है, ये यूनिटी अलग है, पेपर का बात तो हम बाद में करेंगे, पहले आप सीख लीजिए। जरूरी है, एग्जाम में आएगा ही आएगा, आपका दोनों ही क्वेश्चंस आएगा, ऑप्शन नहीं रहेगा। मैं ऑप्शन कुछ बच्चों का थोड़ा सा ना, जो देखो क्वेश्चन नंबर चार आया, A part reconstruction, B part amalgamation, और में आएगा A part amalgamation, B part reconstruction. तो किस बात का और हुआ? यानी अगर आप एक चैप्टर छोड़ते हो तो आपके दस नंबर गए। पहले एग्जामिनर करता था कि पंद्रह नंबर और पंद्रह नंबर में चॉइस देता था, तो बच्चे क्या करते थे, amalgamation छोड़ जाते थे। अब एग्जामिनर ने कहा भैया चॉइस में देंगे आपको, चॉइस से मतलब है, इसका मतलब थोड़ी है तुम चैप्टर छोड़ दो। तो वो पार्ट में, क्योंकि अब आपके पेपर छोटे छोटे नंबर में डिवाइड हो गए, इसको समझना पड़ेगा। छोटे नंबर डिवाइड होने पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ गया, लेकिन टाइम नहीं बढ़ाया गया, एडजस्टमेंट वही रखा गया। जैसे अभी पीछे एक क्वेश्चन था, ये निकालना था, दस नंबर का एक सवाल दे दिया और एक रिकंस्ट्रक्शन का छोटा सा डाल दिया, तो इस तरीके से कर लेते हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक हो गया। चलिए अब आगे एक और बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, और ये इनफैक्ट ये वाला सवाल ना आप पेपर देखेंगे, ये जो सवाल आपके सामने मैं दिखा रहा हूं, ये सवाल रिकंस्ट्रक्शन में पूछा गया, ये सवाल पूछा गया रिकंस्ट्रक्शन में, और हमें प्रैक्टिस के लिए amalgamation में बता रहा हूं मैं, रिकंस्ट्रक्शन में। तो आप ये मत सोचिएगा कि रिकंस्ट्रक्शन अलग है और amalgamation अलग है, मतलब कहीं ना कहीं लिंक है आपस में। हाँ, लेकिन ये कह सकते हैं कि इसके कंपैरेटिवली रिकंस्ट्रक्शन बहुत ही आसान है, जैसे आपने करा भी, ये क्वेश्चंस फटाफट हो रहे थे। लेकिन रिकंस्ट्रक्शन का एक ये सवाल आ गया था जर्नल एंट्री, हमें जर्नल से नहीं देखना, पूछा क्या है वो देखते हैं। चलिए देखते हैं कितने बच्चे समझ पाते हैं। कहता है S limited taken over R limited, यानी सर एस लिमिटेड है और एक आर लिमिटेड है, ठीक है। एस लिमिटेड ने इसको खरीदा, तो आप पहले ना सबसे पहले तो ये तय कर लें कि ये बायर है, ये सेलर है, ये बिकाऊ कंपनी है और ये खरीदार है। क्या कह रहा है एस लिमिटेड, अच्छा taken over by, taken over by, अरे कहां चला गया, अगर अंडू नहीं होता तो क्या होता।
ये भाई साहब सेलर है और ये बायर है, ठीक है। दो कंपनी की कहानी। कहता है एस लिमिटेड, एस लिमिटेड का मतलब seller company has 9% debenture 100 rupees each. इसके पास 9% डिबेंचर है 100 रुपीस ईच वाले। फेस वैल्यू जिसका बनता है बाईस लाख पचास हजार रुपीस, बाईस लाख पचास हजार। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं नंबर कितने होंगे, टेस्ट कर रहा हूं नॉलेज को। तो बाईस लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय सौ, यानी इसके नंबर होंगे बाईस सौ, बाईस हजार पांच सौ। Nine percent debenture holder of S limited are discharge by R limited. इसका कहने का मतलब है भैया इसके डिबेंचर को ये जो बायर है डिस्चार्ज का मतलब पेमेंट करने की कोशिश कर रहा है। कौन करने की कोशिश कर रहा है पेमेंट? आर लिमिटेड बोलता है भाई तेरे डिबेंचर जो भी दिख रहे हैं ना ये 9% डिबेंचर वगैरह वो मैं पैसे दूंगा, अभी डिस्चार्ज करूंगा। कहता है issue such number of 15% debenture. कहता है चिंता मत कर, तेरी कंपनी के डिबेंचर हल्के डिबेंचर है 9% वाला, मैं सोच रहा हूं कि मैं तुझे दे दूं 15% वाला डिबेंचर। हल्का डिबेंचर मैंने इसलिए बोला क्योंकि उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, ऑब्वियस सी बात है, तो वो बेकार ही डिबेंचर लगेगा आपको, दो रेट दे तो। तो बोला गया कि मैं तुझे करूंगा इशू सच नंबर, सच नंबर पे थोड़ा सा हाईलाइट कर दें, सच नंबर, ठीक है। बोला नंबर नहीं बताएंगे हम आपको कितने देंगे, आपको देंगे 15% debenture 100 rupees each, also to be maintain same amount of interest. मतलब भाई मेरा डिबेंचर महंगा जरूर दिख रहा है तेरे को, लेकिन जितने ब्याज की कमाई तेरी पहले हुआ करती थी उतने ब्याज की कमाई तेरी अब भी रहेगी, बस रेट बदल जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में आपको नंबर ऑफ डिबेंचर निकाल के बताना है, calculate the number of debenture. अब देखो सिंपल सी बात है, एक एग्जांपल लेता हूं तो आपको समझ में आएगा क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन कह रहा चाह रहा है, मान लेते हैं 10% आपके पास लोन आपको देना है, 10% डिबेंचर कह दिया, 10% मान लो सपोज करो डिबेंचर आपके 1000 रुपए के हैं, ठीक है। अब हजार, कितना ब्याज मिलेगा बताओ? 100 रुपए। मैंने बोला कि आपको 20% मैं डिबेंचर दूंगा और आपका ब्याज 100 रुपए ही होना चाहिए, तो बताओ कितने डिबेंचर खरीदोगे?
सवाल समझो, मेरा दस परसेंट डिबेंचर पहले से था, आपको ब्याज की कमाई कितनी थी? मैंने कहा मैं आपको बीस परसेंट डिबेंचर सौ वाले ही दूंगा और आपका ब्याज भी सौ ही रुपए बन जाए, तो ऐसे कितने डिबेंचर खरीदोगे? यानी पांच सौ रुपए का। आप समझ रहे हो क्वेश्चन में क्या पूछ रहा हूं? क्वेश्चन समझ में आएगा तो ये वाला क्वेश्चन समझ में आएगा। समझ में आया? मैंने क्या कहा कि भैया तुम्हें पहले वाले जितना ही ब्याज मिलेगा तो ऐसे कम डिबेंचर खरीदोगे ना आप, तो आप यानी आपको डिबेंचर कम, यानी वेरी सिंपल, पहले हजार रुपए पे आपको ये मिलता था तो अब पांच सौ रुपए का यानी बीस रुपए वाला खरीदोगे तो यानी पांच डिबेंचर हो जाएंगे आपके, यानी आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा और नंबर ऑफ डिबेंचर घटा, सेम इंटरेस्ट मेंटेन करने के लिए। तो आपने यहां पे पता है कैसे निकाला ये समझना आपने। वैसे देखो मैं एग्जांपल वो लेता हूं जो आपको मुझे वानी पता चल जाए, उसी को गणित के रूप में देख लेते हैं। भैया हमारा डिबेंचर कितना होना चाहिए? सौ। डिबेंचर कितना होना चाहिए? सौ रुपए। अब सौ और हजार के चक्कर में फंस मत जाना, इसलिए मैं थोड़ा सा एक काम करता हूं, ये इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट कितना होना चाहिए? सौ। और आपको कितने परसेंट इंटरेस्ट सौ रुपए जो मिलेगा वो कितने परसेंटेज पे मिलेगा? बीस परसेंट पे, यानी बीस परसेंट इक्वल टू सौ रुपए, यही मैं बोल रहा हूं। और आपको चाहिए कितना साहब? सौ रुपए का बराबर का वैल्यू चाहिए। मेरे ख्याल सौ सौ में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा, मैं ऐसा एग्जांपल लेता हूं जो सौ सौ हट जाए। अरे क्वेश्चन ही हट गया, चलो इसको दूसरे तरीके से हटाते हैं। फिर एग्जाम्पल देखना, बारह परसेंट डिबेंचर एक हजार है एट द रेट हंड्रेड ईच। कौन बच्चा मुझे इंटरेस्ट निकाल के बताएगा? देखते हैं कितने बच्चे पढ़ रहे हैं। डिबेंचर सुबह भी हो रहा है, इंटरेस्ट भी निकालना सिखाया है। इंटरेस्ट बताओ क्या निकलेगा? सब ऐसे सोच रहे हैं नया चैप्टर करवा दिया। भाई बारह हजार है भैया, सिंपल सी बात है, दस एक हजार इंटू में सौ, एक लाख, एक लाख पे बारह परसेंट। अब मैंने कहा कि आपको मैं चौबीस परसेंट, अरे ये बच्चे ट्राई करते रहते हैं कि इससे होता क्या है हैंड रेज से। आप एक बार कमेंट में डाल दीजिए, सबने बता दिया बारह हजार।
इंटरेस्ट। अब मैंने कहा कि आपको 24% ब्याज हो और 24% ब्याज वाले आपको डिबेंचर देंगे हम, क्या देंगे? लेकिन आपका इंटरेस्ट ना जितना पहले था उतना ही मिलेगा, यानी आपका अभी भी जो इंटरेस्ट होगा ना वो 12,000 ही रहेगा। तो आपको बताना है कि कितने डिबेंचर खरीदो जो कि आपका 12,000 ही इंटरेस्ट बन जाए। 500 यानी 6,000 डिबेंचर, अ, खरीद लेंगे, 500 खरीदते हैं तो 50,000, और 50,000 पे 24% फिर से क्या बन जाएगा? 12,000। यानी आपने कहा सर 500 डिबेंचर खरीद लो, 100 रुपए का एक डिबेंचर और बनता है आपका 50,000, इस पे 24% जब आप निकालोगे तो इक्वल टू कितने बनेंगे? ये तो ऐसा क्वेश्चन मैंने पूछा कि आपने देखते ही झट से जवाब दे दिया, लेकिन यहाँ पे ये कहानी नहीं है ना, देखते ही नहीं आएगा। इसको मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे किया गया वो समझिए। मैथमेटिकल फॉर्म में किया गया कि भैया 12,000 रुपए का ब्याज था, 12,000 का ब्याज था और ये था इक्वल टू कितने परसेंट हमारा, मतलब पहले 12,000 ब्याज था, अब ये 12,000 ब्याज कह रहा हूं कि अब इसके हिसाब से मिलेगा, तो ये 24% होगा, दैट इज 0.24। और आपको एंटायर फेस वैल्यू पता चल जाए, अगर मैं बोल दूं कि 50,000 रुपए का डिबेंचर होगा तो नंबर तो निकाल ही लोगे आप 100 से डिवाइड करके। मैंने कहा डिबेंचर का वैल्यू था 100, यानी 100 रुपए पे 0.25 करा तो आप देखोगे यहाँ पे वैल्यू निकल के आएगा। करके देखिए आप, क्या यही आ रहा है? ज्यादा आ गया? अच्छा हाँ, नहीं, पॉइंट लगाने के बाद ज्यादा हो गया ना, 24 करते हैं मतलब परसेंटेज को। अब ये एक बात और देखिए, एक बात ध्यान दीजिए, चलिए कर दीजिए, अभी कर दीजिए, चलिए अब आ गया, ठीक है, 50,000। अब 50,000 है तो इसका मतलब सर 50,000 डिवाइडेड बाय डिविजुअल बाय 100 करोगे तो आप मुझे बता पाओगे नंबर ऑफ डिबेंचर कितने हैं। समझ में आई कहानी? ऐसे ही मैथमेटिकल फॉर्म में कर सकते हैं। सेम सवाल ये कहता है कि भैया पहले तुम्हारे पास ये डिबेंचर थे जिसके ऊपर आपको ये था, तो आपको निकालना पड़ेगा पहला पॉइंट क्या, इसके ऊपर इंटरेस्ट कितना कमाते थे, तो 2,25,000 पे 9% कितना बनता है, 2,25,000 रुपए पे, नहीं दो नहीं, 22,50,000 पे 9%, दो लाख। सर इतना ब्याज पहले आप कमाया करते थे, नाउ आपको पंद्रह परसेंट डिबेंचर दिया जाएगा और बोलते हैं ब्याज उतना ही रहेगा। कहां बोल रहा है सर ये? कहता है सच नंबर फिफ्टीन परसेंट, लास्ट में कहता है maintain the same amount of interest. इसका मतलब जो पहले ब्याज था वो ही अभी मिलेगा आपको। तो वेरी सिंपल बात भैया, ब्याज आपके तो दो लाख यही रहेंगे, लेकिन रेट क्या हो जाएगा? पंद्रह। डिबेंचर कितने का था? सौ, मतलब रेट को फ्लिक कर दिया तो ओवरऑल अमाउंट आ जाता है। जब हम रेट को रिवर्स कर देते हैं तो अमाउंट आ जाता है। क्या आया अमाउंट निकल? तेरह लाख पचास हजार। ये आ गया रुपीस। उसने बोला भैया रुपीस मत बताइए प्लीज, मुझे नंबर बता दीजिए। तो नंबर क्या आ जाएगा? सौ से डिवाइड कर देंगे तो तेरह हजार पांच सौ नंबर आ गया। ये क्वेश्चंस पूछा गया था आपका पिछले साल, आ, प्रोग्राम में ही पूछा गया था आई थिंक। रिकंस्ट्रक्शन में एक पॉइंट डाल दिया था, एक नंबर का एक पॉइंट उसमें, क्योंकि पेपर ऐसा आया था दस पॉइंट था, दस नंबर का था, एक पॉइंट एक नंबर का ही होगा। पहले देखो ये समझ में आया? बहुत सिंपल सी बात कही गई है, इसको आप समझेंगे। मैंने पूरा एग्जाम्पल लेके समझाया, ऐसी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये मैंने अपने एग्जाम्पल लिए, क्लियर है सर? बीस पच्चीस सौ कैसे आया? बीस पच्चीस सौ कैसे आया देखिए, मैंने बताया था अभी बाईस लाख पचास हजार पे गुणा में नौ बटे सौ, इसको सॉल्व करेंगे तो आपका वैल्यू यही निकल के आएगा ब्याज। क्लियर? हाँ जी भाई साहब क्लियर है? बच्चे कह रहे हैं वंडरफुल क्वेश्चन। ठीक है, एक बार और रिपीट, आप एक बार देखिएगा। अब मैं एक बार कंक्लूड कर दूं इसको। जब ऐसा सवाल हो जहां पे आपको एक कंपनी का डिबेंचर गिवन हो और डिबेंचर के साथ उसका इंटरेस्ट रेट गिवन हो, इंटरेस्ट, और दूसरी कंपनी कहता है कि मैं आपको इंटरेस्ट का रेट बढ़ाऊंगा लेकिन इंटरेस्ट सेम ही रहेगा, तो नंबर ऑफ डिबेंचर निकालिए। तो उस केस में क्या करेंगे, जो पुरानी कंपनी का इंटरेस्ट था वही ले लेंगे और डिवाइडेड बाय कर देंगे नई कंपनी का इंटरेस्ट रेट और इनटू में हंड्रेड, तो आ क्या जाएगा हमारा ओवरऑल अमाउंट ऑफ डिबेंचर जो नई कंपनी के अंदर मिलने वाला है, और उसको फेस वैल्यू से डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा नंबर ऑफ यहाँ क्या निकाला था? अमाउंट ऑफ डिबेंचर, ये रुपीस आया था, उसको मैंने किससे डिवाइड कर दिया? सौ रुपए का एक था, यहाँ कह रहा था ना कहाँ गया, सौ रुपए का एक, सौ से दस रुपए का कहता तो वो अलग आ जाता, ठीक है।